नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अब आपके एग्जाम में पंद्रह दिन शेष बचे हुए हैं और यदि अभी तक आपने साइंस की पढ़ाई नहीं की है तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। ये आपको यूथ कंपटीशन की किताब दिख रही होगी और इस किताब में तिरपन साल पेपर दिए गए हैं। इन तिरपनों साल पेपर से मैंने कुल 250 प्लस साइंस के प्रश्नों को निकाला है और इनकी व्याख्या मैं अगले दो से तीन वीडियो में करूंगा। और यदि आप इतना तैयार करके, ठीक है, यदि इतना तैयार करके आप एग्जाम में जाते हैं तो आपके विज्ञान के पांचों के पांचों प्रश्न हल हो जाएंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब इन प्रश्नों को मैं निकाल रहा था तो लास्ट के कुछ पेपर ऐसे मुझे मिले जहां से मुझे प्रश्न निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। कारण ये था कि वे सभी के सभी प्रश्न रिपीटेड थे, ठीक है। और यदि इस प्रकार के प्रश्न इस एग्जाम में आ जाते हैं, ठीक है, तो या इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं तो इसकी व्याख्या से आपके पांचों के पांचों प्रश्न हल हो जाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम उन प्रश्नों को देखते हैं और उससे संबंधित व्याख्या को भी देखते हैं, ठीक है। तो हमारा पहला प्रश्न है कि कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा प्रदान करते हैं। कहने का मतलब यह है कि कार्बोहाइड्रेट से हमें कितनी ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट की बात करें या बात करें हम प्रोटीन की, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट की बात करें या प्रोटीन की, इन दोनों से हमें चार किलो कैलोरी प्रति ग्राम ऊर्जा मिलती है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से हमें चार किलो कैलोरी प्रति ग्राम ऊर्जा मिलती है। और यदि यहीं पे बात करें अपने तीसरे मुख्य खाद्य पदार्थ वसा की, ठीक है, वसा जिसे फैट कहा जाता है, तो फैट से हमें साढ़े नौ किलो कैलोरी प्रति ग्राम ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो यदि आपके प्रश्न पूछा जाता है कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से कितनी ऊर्जा मिलती है तो चार किलो कैलोरी, और वसा से पूछी जाए तो nine point five kilo calorie प्रति ग्राम ऊर्जा मिलती है, ठीक है। और यदि आपसे पूछा जाए कि जो शराब होती है, ठीक है, शराब से कितनी ऊर्जा मिलती है तो उसका होता है दस किलो कैलोरी प्रति ग्राम। इसीलिए जो हमारे सैनिक ठंडे प्रदेशों लेह या लद्दाख में जिनकी पोस्टिंग हो जाती है तो उनके खाने में सबसे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स, ठीक है, ड्राई फ्रूट्स इसलिए दिया जाता है क्योंकि उसमें वसा की मात्रा ज़्यादा होती है, साथ में उनके भोजन में एल्कोहल, शराब को शामिल किया जाता है। शामिल करने का एक कारण यह है कि वहाँ ठंडी ज़्यादा पड़ती है, शरीर को अपने ठंड से बचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा एनर्जी व्यय करनी पड़ती है। तो यदि आप इसकी पूर्ति खाने से करेंगे तो आप दिन भर खाना खाते रह जाएंगे, तो ऐसा ना करें, इसके लिए उनको शराब दी जाती है क्योंकि एक ग्राम शराब से तीस किलो कैलोरी ऊर्जा मिल रही है, ठीक है, तीस किलो कैलोरी ऊर्जा मिल रही है, इसलिए उनके खाने में शराब शामिल किया जाता है। तो ये सभी चारों प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसलिए इन सभी प्रश्नों का आप याद रखिएगा। कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से चार किलो कैलोरी, वसा से नौ किलो कैलोरी, साढ़े नौ किलो कैलोरी और शराब से तीस किलो कैलोरी प्रति ग्राम ऊर्जा मिलती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है, ठीक है। यदि हम विटामिन की बात करें तो विटामिन दो प्रकार के होते हैं। एक होता है विटामिन हमारा जो जल में घुलनशील होता है, एक हमारा जल में घुलनशील, दूसरा होता है हमारा वसा में घुलनशील। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं vitamin B, vitamin C. Vitamin B का रासायनिक नाम होता है थायमीन, बेसिकली ये विटामिन बी वन का होता है, ठीक है, और इसकी कमी से हो जाता है बेरी बेरी। Vitamin सी की कमी से होता है स्कर्वी रोग, ठीक है, स्कर्वी रोग जिसमें मसूड़े खून फूल जाते हैं, उनसे खून आना शुरू हो जाता है, और यदि हमें कहीं कट जाए तो घाव भरने में टाइम लगता है। तो इसका रासायनिक नाम होता है एस्कर्बिक, एस्कर्बिक एसिड, ठीक है, इसका रासायनिक नाम हो गया हमारा एस्कर्बिक एसिड। तो जल में घुलनशील केवल दो विटामिन, विटामिन बी और विटामिन सी। विटामिन बी का जो रासायनिक नाम है थायमीन है, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन से सी का रासायनिक नाम एस्कर्बिक एसिड है और इसकी कमी से स्कर्वी हो जाता है, जिससे हमारे मसूड़े फूल जाते हैं, उनसे खून आना शुरू हो जाता है। दूसरी बात, घाव भरने में काफ़ी टाइम लगता है। विटामिन बी के जो स्रोत है वो है हमारा चावल है, ठीक है, हमारा चावल है उसमें पाया जाता है। और विटामिन सी के आंवला सबसे मुख्य स्रोत है, उसके साथ सभी खट्टे फल, अमरूद, ठीक है, और मिर्च याद रखिएगा, मिर्च अलग से पूछा जाता है, जो हमारा मिर्चा होता है, हरा मिर्चा, इसमें भी क्या होता है, विटामिन सी पाया जाता है। ये हो गई विटामिन सी की बात और जल में घुलनशील विटामिनों की बात। और वसा में घुलनशील विटामिन की बात करें तो वसा में घुलनशील चार विटामिन जो हमारे किताब में है, ए है, डी है, ई है और के है, ठीक है। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल, विटामिन ई का होता, ए का होता है रेटिनॉल, विटामिन डी का होता है कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल, विटामिन ई का होता है टोकोफेरॉल, विटामिन के का होता है फिलोक्विनोन, ठीक है। ये रासायनिक नाम याद रखिए क्योंकि कई बार प्रश्न पूछे गए इसके रासायनिक नाम से, यदि आपको रासायनिक नाम नहीं पता है तो आपको प्रश्न को हल करने में काफी दिक्कत आएगी। अब ये रासायनिक नाम याद कैसे करेंगे आप, ठीक है, उसके लिए क्या है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है आपको पता होना चाहिए, रतौंधी हो जाएगा, रतौंधी रोग होता है। रतौंधी रोग में क्या होता है कि आपको आंखों से दिखना बंद हो जाता है रात में, ठीक है, रात में कम दिखता है तो दिखना ही बंद हो जाता है। तो आंखों में क्या होता है, आपका रेटिना होती है। इसी प्रकार विटामिन ए का रासायनिक नाम हो गया रेटिनॉल। कैसे? विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होती है, रतौंधी रोग आंखों में होती है, आंखों में रेटिना होता है, रेटिना से आपका हो गया retinol. Vitamin D, vitamin D की आ, का काम जो होता है कि इसका काम है कि कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन करना, ठीक है। अगर आपके शरीर में Vitamin डी की पर्याप्त मात्रा है तो ये क्या करेगा, आप जो भी दूध पियेंगे या आप अंडा खाएंगे तो उससे जो कैल्शियम मिलना है उसको एब्जॉर्ब करेगा, तो कैल्शियम से इसका नाम हो गया कैल्सीफेरॉल, ठीक है। और यदि आपसे एक प्रश्न और पूछा जाए कौन सा ऐसा Vitamin है जिसे हार्मोन की संज्ञा दी जाती है, तो आपका Vitamin डी है, ठीक है। ये हमारे शरीर में स्किन के द्वारा बनाया जा सकता है, स्वतः ही बनाया जा सकता है। बनता कैसे है कि जब आप धूप में जाते हैं तो अल्ट्रावायलेट रे हमारी स्किन पे पड़ती है, तो स्किन के जो कोलेस्ट्रॉल होता है जिसे इर्गिसाल कहा जाता है, उससे क्या होता है, Vitamin डी का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। इसी प्रकार टोकोफेरॉल का कैसे याद रखेंगे, Vitamin ई की कमी से क्या होता है, बांझपन रोग हो जाता है, ठीक है। बांझपन मतलब स्त्रियां बच्चा नहीं पैदा कर पाती। अगर कोई स्त्री बांझ है तो उसके काम में लोग ज़्यादा टोका टाकी करते हैं कि आपको ये नहीं करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, ठीक है, आपने ये गलत कर दिया। कोशिश ये रहती है कि ये लड़की अब हमारे घर से अपने घर चली जाए, यहाँ पे ना रहे, ठीक है, हम दूसरी औरत लेके आएंगे जिससे संतान हो सके। तो टोका टाकी से इसका नाम हो गया क्या, टोकोफेरॉल, ठीक है। मैं याद करने के लिए कह रहा हूँ कि आप इसी प्रकार मिला के याद रख लीजिएगा। और इसी प्रकार Vitamin के की कमी से क्या होता है, रक्त का स्कंदन नहीं होता। यदि आपको कहीं कट गया तो खून बहता रहेगा, यदि आपके शरीर में Vitamin के नहीं है तो इसका रासायनिक नाम हो गया क्या, फिलोक्विनोन, ठीक है। इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, आप इसको सीधे सीधे याद रखिएगा, ठीक है। तो वसा में घुलनशील Vitamin नहीं है तो इसमें हो जाएगा हमारा Vitamin सी। बाकी ए ई के क्या है, वसा में घुलनशील Vitamin है। अगला प्रश्न देखते हैं कि बादाम कौन से Vitamin में समृद्ध होता है, तो बादाम में Vitamin ई सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। और अभी मैंने आपको बताया Vitamin ई की कमी से बांझपन रोग हो जाता है, ठीक है। इसमें स्त्रियां बच्चे को जन्म नहीं दे पाती हैं और इसलिए उनके साथ टोका टाकी ज़्यादा होता है, और इस प्रकार इसका नाम क्या हो गया, टोकोफेरॉल, ठीक है, टोकोफेरॉल इसका रासायनिक नाम हो गया, ये आप याद रखना। और Vitamin ई को ब्यूटी Vitamin भी कहा जाता है, ठीक है, ब्यूटी Vitamin कहा जाता है। क्यों? आपने जितनी भी क्रीम देखी होगी उन सभी पे Vitamin ई बड़े बड़े अक्षरों में लिखा रहता है। क्यों लिखा रहता है? क्योंकि ये सुंदरता को बढ़ाता है, ठीक है, सुंदरता को बढ़ाता है। Vitamin सी एस्कॉर्बिक एसिड, इसकी कमी से क्या हो जाता है कि घाव भरने में टाइम लगता है, मसूड़े फूल जाते हैं, उनसे खून आता है, ठीक है, और ये जल में घुलनशील है। Vitamin ए की बात करें, Vitamin ई का रेटिनॉल, इसकी कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, ठीक है, रात में दिखना कम हो जाता है। Vitamin डी, इसे हार्मोन की संज्ञा दी जाती है। अल्ट्रावायलेट रेज जो हमारी स्किन पर पड़ती है तो ये हमारी स्किन के द्वारा स्वतः ही निर्माण इसका किया जाता है, ठीक है, स्वतः निर्माण किया जाता है, और ये कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है। अगर Vitamin सी से पूछा जाए ये किस चीज़ के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, तो ये लोहे के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, आयरन के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से कौन सा Vitamin पानी में घुलनशील नहीं है, तो मतलब जो जल वसा में घुलनशील होगा वो पानी में नहीं होगा। तो हम देखते हैं इसमें वसा में घुलनशील Vitamin कौन सा है, रेटिनॉल, Vitamin ए को कहते हैं, ये तो वसा में घुलनशील है, यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा। बाकी थायमीन क्या होता है? थायमीन Vitamin बी वन का नाम है, इसकी कमी से कौन सा रोग हो रहा था? Berry berry. Vitamin B one की कमी से बेरी बेरी रोग हो रहा था। विटामिन बी टू का नाम होता है riboflavin. Vitamin B three niacin, ठीक है, नियासिन होता है विटामिन बी थ्री, या इसे कहा जाता है निकोटिनामाइड। इसकी कमी से पेलाग्रा नामक रोग हो जाता है, पेलाग्रा। ये कौन सा रोग होता है? इससे क्या होता है, जो त्वचा होती है उसमें दाद पड़ जाते हैं, ठीक है, त्वचा दाद नामक रोग होता है, इसी को पेलाग्रा कहा जाता है। तो इस प्रकार इससे संबंधित प्रश्नों को आप देखते रहिए, क्योंकि इससे बाहर प्रश्न नहीं आएंगे। तो यदि आप इस सीरीज को, जो दो से तीन वीडियो इसके बनेंगे घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे के, यदि आप इसको देख के जाते हैं तो आपके सभी पांचों के पांचों प्रश्न हल हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं कि शरीर में तरल पदार्थों के संतुलन को बनाए रखने के साथ साथ हृदय की मांसपेशियों के सही तरीके से काम करने के लिए डॉट डॉट महत्वपूर्ण है। तो इसमें से जो हमारा पोटेशियम है, ठीक है, पोटेशियम ये क्या होता है, ये हमारे हार्ट के लिए, ठीक है, जो मतलब हृदय की जो मांसपेशियां हैं उसको स्वस्थ रखने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। इसके साथ साथ यदि आपके शरीर में पोटेशियम आयन की सही मात्रा है तो आपको बीपी की शिकायत नहीं होगी, ठीक है, बीपी आपका बढ़ेगा नहीं, ठीक है, और आपको पैरालिसिस भी नहीं होगा, पैरालिसिस भी आपको नहीं होगा। तो इसीलिए जो डॉक्टर होते हैं, जितने भी हार्ट रोगी होते हैं, उनको एक सेब प्रतिदिन खाने की सलाह देते हैं, क्योंकि सेब में क्या होता है, पोटेशियम पोटेशियम पाया जाता है, और यह सेब हृदय की जो मसल्स हैं उनको स्वस्थ रखने में, बीपी को कंट्रोल करने में और पैरालिसिस से हमें बचाते हैं, ठीक है। और बाकी बात हो गई आयरन की। आयरन क्या करता है, यह हीमोग्लोबिन, जब जो हीमोग्लोबिन के बनाने में मदद करता है और ऑक्सीजन का वाहक होता है। कैल्शियम से हमारी हड्डियां बनती हैं, ठीक है, और कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में कौन मदद करता है, Vitamin डी। एक दूसरे को आपको रिलेट करते रहिए, आपके सभी प्रश्न सही होंगे, ठीक है। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, ठीक है, तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप इसे अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि घातक रक्तअल्पता, ठीक है, घातक रक्तअल्पता वह स्थिति होती है जिसमें शरीर पर्याप्त मात्रा में स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाएं नहीं बना पाता, मतलब जो स्वस्थ आरबीसी होती है उनको नहीं बना पाता, क्योंकि इसमें पर्याप्त मात्रा में डॉट डॉट नहीं होता। तो विटामिन बी ट्वेल्व, यदि आपके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो रही है, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो रही है, तो आपका जो शरीर होगा तो स्वस्थ मतलब मैच्योर आरबीसी का निर्माण नहीं कर पाएगा, मैच्योर आरबीसी का निर्माण नहीं कर पाएगा। जब आरबीसी अच्छी नहीं बनेगी तो आपको एनीमिया, रक्तअल्पता नामक रोग हो जाएगा, वो भी घातक, प्राण घातक एनीमिया आपको हो जाएगी, आपको बचाना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। और विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा धातु पाया जाता है, तो आप बताएंगे कोबाल्ट, ठीक है, कोबाल्ट नामक धातु विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया, तो आप इसको भी याद रखना।
अगला प्रश्न देखते हैं कि एक वयस्क व्यक्ति में लाल रक्त कणिकाओं की सामान्य संख्या होती है, ठीक है, लाल रक्त कणिकाएं, ठीक है, और जिसे आरबीसी कहते हैं, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, इन तीनों से प्रश्न पूछे गए हैं कि इनकी संख्या कितनी होती है, इनकी संख्या कितनी होती नहीं। तो इस प्रश्न में मैंने तीनों को कवर किया है। तो जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं वो एक एम एम, ठीक है, एक मिलीमीटर क्यूब, जैसे कोई एक डिब्बी हो, छोटी सी डिब्बी हो, उसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई एक मिलीमीटर हो तो उसका आयतन हो जाएगा एक मिलीमीटर क्यूब। इसमें यदि हम ब्लड डालें, ठीक है, इसमें यदि हम ब्लड भर देते हैं पूरा, तो इस ब्लड में पाँच से साढ़े पाँच मिलियन क्या होगा, आरबीसी होंगे, ठीक है, पाँच से साढ़े पाँच मिलियन आरबीसी होंगे। और इसी ब्लड में छः हजार से आठ हजार क्या होंगे, डब्ल्यूबीसी। आप देख रहे हैं आरबीसी कितने में है, मिलियन में। आरबीसी कितने में, मिलियन में। डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी है, हजार में, छः से आठ हजार डब्ल्यूबीसी होंगे। और इसी में जो प्लेटलेट्स होंगे वो होंगे कितने, 1.5 से 3.5 लाख, ठीक है, इसी में 1.5 से 3.5 लाख क्या होंगे, ये प्लेटलेट्स होंगे। जब आपको डेंगू होता है तो डेंगू में होता क्या है कि आपके प्लेटलेट्स डेढ़ लाख से नीचे आने शुरू हो जाते हैं, तब आपको प्लेटलेट्स बाहर से चढ़ाना पड़ता है, ठीक है। और जब ये बीस हजार के आसपास आ जाते हैं तो आपको ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, आपके नाक से, आपकी स्किन से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ये प्लेटलेट्स क्या करते हैं, ये ब्लीडिंग होने से रोकते हैं। यदि इनकी संख्या हमारे शरीर में कम हो जाएगी, हमारे ब्लड में कम हो जाएगी, तो ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। तो यहाँ से आप तीन प्रश्न याद रखिएगा। यदि आपकी पूछी जाए आरबीसी की संख्या कितनी होती है एक एम एम क्यूब में, एक एम एम आयतन में कितनी होती है, तो पाँच से साढ़े पाँच मिलियन होती है, ठीक, पाँच से साढ़े पाँच मिलियन होती है। इससे रिलेटेड कोई भी ऑप्शन होगा आप सही कर दीजिएगा। छः से आठ हज़ार क्या होता है डब्ल्यू बी सी, डेढ़ लाख से साढ़े तीन लाख क्या पाए जाते हैं, ये प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। आरबीसी का अगर जीवन काल देखें तो ये होता है 120 दिन के आसपास, ठीक है। बनता कहाँ, बोन मैरो में, मृत कहाँ होती है, प्लीहा में, इसलिए प्लीहा को प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है, प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। और इनकी जो डब्ल्यूबीसी की जो जीवन काल होता है दो से तीन दिन होता है, दो से तीन दिन इनका जीवन काल होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि डाट डाट में प्रचुर मात्रा में Vitamin, खनिज, बीटा कैरोटीन, ठीक है, vitamin C, folate, iron, magnesium, carotenoid फाइटोकेमिकल और प्रतिऑक्सीकारक पाए जाते हैं। तो जितने भी गहरे हरे रंग के पत्तेदार साग होते हैं, ठीक है, जितने भी गहरे हरे रंग के पत्तेदार साग होते हैं उनमें ये सभी के सभी तत्व, Vitamin, खनिज लवण, बीटा कैरोटीन, ठीक है, फोलेट, आयरन, ठीक है, मैग्नीशियम, सब कुछ पाया जाता है। तो आपको अपने भोजन में पत्तेदार सब्जियां जरूर शामिल करनी चाहिए। इससे क्या होगा, आपको बुढ़ापा देर में आएगा, ठीक है, बुढ़ापा देर में आएगा, क्योंकि ये सभी के सभी जो हैं ये सेल के निर्माण में हमारी मदद करते हैं और जो गैर जरूरी चीज़ें तो जो विषाक्त चीज़ें उनको बाहर निकाल देते हैं और हमारी त्वचा बहुत सालों तक जवान बनी रहती है। तो आपको अपने शरीर, अपने भोजन में क्या नाम है, गहरे हरे पत्तेदार सागों को जरूर शामिल करना चाहिए। और इसमें फाइबर भी पाया जाता है और फाइबर का काम क्या होता है, उससे जो हमारे खाने का आयतन बढ़ जाता है, उसमें जो जूस होते हैं, पाचक रस होते हैं, अच्छे से मिल जाते हैं और भोजन को पचाने में मदद मिलती है, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता है कि जो फाइबर युक्त भोजन आपको लेना चाहिए। अगला प्रश्न है कि डाट डाट में प्रतिऑक्सीकारक एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं जो मानव शरीर को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं। ये भी होते हैं फाइटोन्यूट्रिएंट्स, ठीक है। ये क्या है, फाइटोन्यूट्रिएंट्स। फाइटोन्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं बेसिकली, ये भी क्या है, सलाद है, ठीक है, एक प्रकार के सलाद आप समझिए। जितने भी आप सलाद खाएंगे उसमें फाइटोन्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं और इनका काम क्या होता है, ये भी जो आ, सेलों को बूढ़ा करने वाली जो ऑक्सीकारक एजेंट होते हैं उनको ये खत्म कर देते हैं, ठीक है। इन्हीं का ऑक्सीडेशन हो जाता है फाइटोन्यूट्रिएंट्स का और हमारी सेल क्या होती है, जवान बनी रहती है। तो फाइटोन्यूट्रिएंट्स क्या एक प्रतिऑक्सीकारक है और एंटी इन्फ्लामेटरी मतलब जो संक्रामक रोग होते हैं उनको भी नहीं होने देते, इसलिए फाइटोन्यूट्रिएंट्स आपको अपने शरीर, अपने भोजन में लेना चाहिए। तो इनको अगर आप लेना चाहते हैं तो कहने का मतलब आपको अपने भोजन में सलाद जरूर लेना चाहिए, ठीक है, सलाद जरूर लेना चाहिए। और अगला प्रश्न देखिए, वसा के लिए हमने आपको बताया था वसा में कितना कैलोरी पाया था, 9.5 किलो कैलोरी ऊर्जा पाई जाती है। अमीनो एसिड बेसिकली क्या है, ये प्रोटीन का इकाई है, प्रोटीन। और खनिज की अगर बात करें, खनिज क्या होता है, जैसे हो गया आपका कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, आयरन हो गया, ये सब क्या है, खनिज है। अगला प्रश्न देखते हैं कि जल प्रक्रमण संयंत्रों में घुले हुए ठोस पदार्थों को हटाने के लिए क्या उपाय किए जाते हैं, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यदि आपके पास जल है, आपको टोटी से जल आ रहा है, उसमें क्या ठोस पदार्थ है उनको हटाने के लिए क्या करेंगे, तो आप क्या करते हैं, आप आरओ लगवाते हैं ना, आप क्या करते हैं, आप आरओ लगवाते हैं। आरओ का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है रिवर्स ऑस्मोसिस, ठीक है। इसमें होता क्या है, उसमें एक छोटा सा मोटर होता है, आरओ में। और मोटर का काम क्या होता है, प्रेशर से जो जल होता है वो एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, इससे जल को पास करना। तो ज़्यादातर जल वापस आ जाते हैं इसी एरिया में, बहुत कम मात्रा में जल क्या होता है, ये बूंद बूंद करके आगे बढ़ता है। ये आगे बढ़ेगा, यहाँ पे एक प्लेट लगी होती है जो हीट रहती है, यहाँ से जल वाष्पित हो जाएगा। वाष्पित होने के बाद एक दूसरे कंटेनर में ये इकट्ठा होता है, ठंडा होने के बाद इकट्ठा होता है, तो फिर ये हमें टोटी के माध्यम से हमें साफ आसूत मतलब साफ पीने लायक जल मिल जाता है। तो जल प्रकरणों में जो ठोस घुले हुए पदार्थ होते हैं उनको हटाने के लिए हम रिवर्स ऑस्मोसिस आयन एक्सचेंज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। आरओ लगवाते हैं, आरओ रिवर्स ऑस्मोसिस और आयन एक्सचेंज, क्योंकि उसमें बिजली होती है, तो आयन के द्वारा <clears throat> जो उसमें आयन घुले होते हैं उसको भी हम पकड़ लेते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक संगमरमर का एक प्रमुख घटक है, ठीक है। संगमरमर का जो प्रमुख घटक है, संगमरमर की अगर बात करें उसमें होगा कैल्शियम, कैल्शियम इसमें सभी देखिए यहाँ पे क्या मैग्नीशियम है, ये हो नहीं सकता, सिलिकॉन हो नहीं सकता, कैल्शियम केवल एक में एक तो पोटेशियम, तो कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है ये होता है हमारा संगमरमर, ठीक है। संगमरमर में क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट। जब हम अपने घर में पुताई करते हैं, ठीक है, पुताई करते हैं तो हम अपने लाते हैं बिना बुझा हुआ चूना, सी ए ओ लेके आते हैं। इसको जब जल में हम डाल देते हैं तो ये बदल जाता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये हो गया बुझा हुआ चूना। तो जब हम इसकी पुताई करते हैं दीवालों पे, तो दीवालों पर जब ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस पड़ती है तो ये क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट में चेंज हो जाता है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट की एक छोटी पतली पपड़ी बन जाती है और दीवार पे क्या होती है, सफेदी आ जाती है। तो जो चूना होता है जिसमें आप पुताई करें, पुताई करने के बाद जब आप चूना लेके आते हैं अपने घर पे तो सी ए ओ के फॉर्म होता है। जब वो उसे जल में भिगो देते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, और जब उसकी पुताई कर देते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है। ये संगमरमर का ही एक रूप है, लेकिन भी बहुत पतला है, ठीक है, और इसमें बहुत ज़्यादा अशुद्धियाँ भी होती हैं, इसलिए उतना मजबूत नहीं होता है। तो संगमरमर क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का एक प्रमुख घटक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस आवृत्ति की ध्वनि मनुष्य द्वारा श्रव्य होती है, ठीक है। मनुष्य द्वारा जो श्रव्य सुनी जाने वाली आवृत्ति होती है वो होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच। अगर इससे कम है, ठीक है, इससे कम है मतलब 20 हर्ट्ज से कम है तो इसको कहा जाएगा अश्रव्य ध्वनियां, अश्रव्य, इनको हम सुन नहीं सकते, ठीक है। बहुत बड़े आकार वाली जो वस्तु होती है उनसे इन्हें उत्पन्न किया जाता है। अश्रव्य ध्वनियों को हम सुन नहीं सकते। हम सुनते किसको हैं, श्रव्य ध्वनियों को हम सुनते हैं। और अगर 20,000 हर्ट्ज से अधिक है तो इसको पराश्रव्य पराश्रव्य ध्वनियां कहा जाता है। इसको भी हम नहीं सुन पाते, लेकिन कुछ कुत्ता बिल्ली, ठीक है, चमगादड़ ऐसी होते हैं जो ये पराश्रव्य ध्वनियां निकालते हैं और इसी के आधार पर वे आगे बढ़ते हैं। जो चमगादड़ होता है इसी से अपना शिकार करता है और रात में पराश्रव्य ध्वनियों के आधार पर वो उड़ता है, ठीक है। तो ध्वनि कितने प्रकार के हो गए? तीन प्रकार के। एक हो गया अश्रव्य जो हमें सुनाई नहीं पड़ती, दूसरा हो गया श्रव्य जो हमें सुनाई पड़ती है, एक होता है पराश्रव्य जो हमें नहीं सुनाई पड़ती, ठीक है। अश्रव्य जो होता है वो बीस हर्ट्ज से कम होता है उसकी आवृत्ति, श्रव्य की आवृत्ति बीस से बीस हजार हर्ट्ज के बीच होता है और पराश्रव्य की बीस हजार हर्ट्ज से अधिक हो जाता है। और जो ध्वनि होती है यह एक अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है, अनुदैर्ध्य तरंग होती है क्या, ये हमारी ध्वनि, ठीक है, ये एक अनुदैर्ध्य तरंग होती है। और ध्वनि की चाल वायु में होती है कितनी, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड, ये होती है ध्वनि की चाल। इतनी चीजें आप ध्वनि से याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि फारेनहाइट स्केल में पानी का क्वथनांक है, ठीक है, फारेनहाइट स्केल में पानी का क्वथनांक कितना है? तो क्वथनांक मतलब कितने पे उबलता है, उबलना पूछ रहा है। तो पानी जो उबलता है फारेनहाइट पे दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट पर पानी उबलता है, ठीक है। पानी कितने पे उबलता है? दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट पर इस पे पानी उबलता है। यदि यही बात हम कहें डिग्री सेल्सियस में तो सौ डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड में पानी उबलता है। यदि केल्विन में पूछे तो ये हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन, ठीक है, डिग्री केल्विन, इस पर पानी क्या होता है, उबलता है। तो यदि आपको फारेनहाइट में पूछता है तो आप लगाएंगे दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट, यदि आपको डिग्री सेल्सियस में पूछे तो सौ डिग्री सेल्सियस, यदि आप केल्विन में पूछे तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर उबलता है। अगर पूछे कि पानी का जमता कितने पे है, ठीक है, हिमांक कितना है, हिमांक जो होगा वो होगा बत्तीस डिग्री फारेनहाइट, ठीक है। फारेनहाइट में हिमांक कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बत्तीस डिग्री, ठीक है, बत्तीस डिग्री हो जाएगा और जीरो डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। और प्लस अगर हम केल्विन में देखें दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन तो ये क्या होगा, जमेगा। और यदि बात करें कि किस तापमान पे फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस पैमाना बराबर होता है तो माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट बराबर माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर हो जाता है, ठीक है, माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होता है। एक प्रश्न यहाँ पे और पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा पैमाना है जो माइनस में नहीं जाता, तो जो केल्विन पैमाना है तो उससे आप जीरो डिग्री केल्विन से नीचे नहीं माप सकते। ऐसा क्यों? कारण यह है कि कोई भी तापमान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री माइनस दो सौ तिहत्तर point one five degree kelvin से नीचे, डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं जा सकता है। एक मिनट, अगर कोई भी तापमान अगर हम लें, किसी को ठंडा करने की कोशिश करें तो वो माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं जा सकता और यही मान होता है जीरो केल्विन के बराबर। जब कोई चीज दो सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव डिग्री सेल्सियस से ठंडी नहीं हो सकती तो केल्विन पैमाना जीरो से नीचे कैसे जाएगा, क्योंकि जीरो डिग्री केल्विन का मान ही माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव डिग्री सेल्सियस होता है। तो इस प्रकार यहाँ से आप पाँच छः प्रश्न आपके हो गए, आप इन सभी प्रश्नों को याद करिएगा, ठीक है। अपने कॉपी में आप नोट करते रहिए, ये मान के लिए आपके लिए एक शॉर्ट नोट बन के तैयार हो रहा है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप अपने दोस्तों में इसे शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि विद्युत बल्ब के फिलामेंट को बनाने के लिए सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली धातु क्या है। तो सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली जो धातु है वो हमारी है टंगस्टन, ठीक है, क्योंकि इसका जो गलनांक होता है वो लगभग साढ़े तीन से चार हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। इसका गलनांक कभी पूछा नहीं गया, लेकिन याद कर लीजिए साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार डिग्री सेल्सियस इसका गलनांक होता है। और दूसरी बात यह है कि जो हमारा बल्ब जलता है ये ढाई हज़ार डिग्री सेल्सियस तक ये जलता है, यहीं पे हमें प्रकाश मिल जाता है, तो ये गलेगा तो है नहीं, तो इसीलिए टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है। और बल्ब से हवा निकाल दी जाती है, अगर कुछ भरना है तो अक्रिय गैसों को उसमें भर दिया जाता है। और नाइक्रोम जो हीटर होते हैं उसमें नाइक्रोम का तार उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। प्लेटिनम सबसे कठोर धातु है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि ग्रेफाइट मुख्य रूप से निम्न में से किस तत्व से बना होता है, ठीक। जो हमारा ग्रेफाइट होता है वो मुख्यतः कार्बन का बना होता है, ठीक है। ग्रेफाइट मुख्यतः कार्बन का बना होता है। ये जो परमाणु भट्टियां होती है उसमें मंदक के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। यदि ग्रेफाइट के बारे में पूछा जाए कि कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, मंदक के रूप में परमाणु भट्टियों में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसे स्नेहक के रूप में मशीनों में स्नेहक के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। स्नेहक के रूप में, लुब्रिकेंट के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, कार्बन का मतलब ग्रेफाइट का। और पेंसिल, जो सीसा पेंसिल होती है जिससे हम लिखते हैं, पूछा जाता है सीसा पेंसिल में सीसा की मात्रा कितनी होती है, जीरो होती है, क्योंकि उसमें ग्रेफाइट होता है, ठीक है। सीसा पेंसिल में क्या होता है आपका ग्रेफाइट उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। ग्रेफाइट सीसा पेंसिल में उपयोग में लाया जाता है। तो ग्रेफाइट क्या होता है, मुख्यतः कार्बन का एक अपरूप है, या मंदक के रूप में परमाणु भट्टियों में प्रयोग किया जाता है, स्नेहक के रूप में बड़ी बड़ी मशीनों में प्रयोग किया जाता है, और पेंसिल में इसका उपयोग किया जाता है। और इसमें सीसा की मात्रा जीरो होती है, ठीक है, जीरो होती है। और जब आप ग्रेफाइट को बहुत उच्च ताप और प्रेशर पे गर्म कर देंगे तो ये हीरे में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, आप ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न दे, और बाकी यहाँ देखिए आप सिलिकॉन यहाँ दिख रहा है, ठीक है, यहाँ से भी प्रश्न पूछे गए हैं। सिलिकॉन और जर्मेनियम, सिलिकॉन और जर्मेनियम, ये अर्ध धातु, ठीक है, ये अर्ध धातु उनकी कहा जाता है। जो हमारे ट्रांजिस्टर हैं उसके सिलिकॉन या जर्मेनियम के बने होते हैं। सिलिकॉन और जर्मेनियम क्या है, ये अर्ध धातु है, ठीक है। और कार्बन क्या है, ये ग्रेफाइट क्या कार्बन का अपरूप है। तांबा मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग किया जाने वाला धातु क्या है, तांबा है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया एक रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है। रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है यदि किसी चीज को परिवर्तित कर दें वो फिर से अपने नए रूप में, मतलब जो पहले वाला जो इसका रूप था उसमें ये परिवर्तित होके ना आए, तो ऐसा कौन सी क्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण। यदि हम प्रकाश संश्लेषण को देखें तो उसमें क्या होता है कि आप वायुमंडल से लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, नीचे पौधे की जो जड़ें होती हैं वो ले आती लेके आती हैं जल, ठीक है, एच टू ओ, और इन दोनों को प्रयोग करते हैं पेड़ की पत्ती जिसमें क्लोरोफिल मौजूद होता है और ऊपर से प्रकाश पड़ता है और बना देते हैं C six H twelve O six, ठीक है, C six H twelve O six plus oxygen gas, प्रकाश संश्लेषण हो रहा है ना, हाँ, ऑक्सीजन गैस इसमें निकलेगा, ठीक है, ऑक्सीजन गैस निकलेगा। अब क्या आप इस C six H twelve O six से प्रकाश निकाल सकते हैं? नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो ये क्या होगी, रासायनिक क्रिया होगी। लेकिन यदि आप मोम, मोम नहीं है, यहाँ पे गलत लिखा है, यहाँ हो जाएगा मोम। यदि आप मोम को पिघला देते हैं तो आप ठंडा करेंगे तो फिर से वो ठोस मोम में परिवर्तित हो जाएगा। तो ये क्या है, एक भौतिक परिवर्तन है। पानी अगर आप संघनन आप जमा देते हैं तो गर्म करेंगे तो फिर से पिघल जाएगा, तो अभी क्या हो गया, एक भौतिक परिवर्तन हो गया। पौधों में वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन क्या हो गया, जल का जल जो जल रूप में था वो वाष्प रूप में बदल गया, ठीक है, वाष्प रूप में बदल गया तो वाष्प से फिर जल में परिवर्तित हो सकता है। तो ये सब क्या हो गया, भौतिक परिवर्तन। परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, एक भौतिक परिवर्तन, एक होता है रासायनिक परिवर्तन। वैसा परिवर्तन जिसमें कोई नया उत्पाद बन जाए उससे हम प्राथमिक उत्पाद ना प्राप्त कर सके, वो हमारा रासायनिक परिवर्तन। जैसे दूध से यदि हम दही बना देते हैं तो दही से कभी हम दूध नहीं बना सकते, तो ये रासायनिक परिवर्तन हो गया। लेकिन यदि हम पानी को जमा देते हैं तो पानी से बर्फ बन गया, लेकिन बर्फ से हम पानी बना सकते हैं, भौतिक परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। कहीं कोई खाना सड़ रहा है तो वहाँ रासायनिक परिवर्तन हो, हो जाए होगा, ठीक है। कोई चीज जल रही है तो वहाँ भी रासायनिक परिवर्तन होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कीमती पत्थर एक तत्व से बना है और ये एक यौगिक नहीं है, ठीक है। एक तत्व से जो बना है वो हमारा हीरा है, ठीक है। हीरे में केवल क्या है, कार्बन, कार्बन के अलावा हीरे में और कुछ नहीं है, ठीक है। तो जो हमारा हीरा है केवल कार्बन का बना हुआ है, इसलिए वह एक तत्व का बना है। अगला प्रश्न देखते हैं कि एक साधारण लोलक की समय सीमा निर्भर करती है, ठीक है। एक साधारण लोलक, लोलक क्या होता है, एक खूंटी है, ठीक है, यहाँ से एक तार, तागा है, तागे में एक लोहे का एक लोलक लगा दिए और इसको हम इधर से इधर इसको घुमाएंगे, ये हमारा लोलक बनकर तैयार हो गया, ठीक है। ये इधर से इधर जाएगा, इधर से इधर जाएगा, तो इसकी जो लोलक की जो घूमने की समय सीमा है, ठीक है, इधर से इधर जाने की जो पीरियाडिक मोशन करने की जो समय सीमा है, ये इस तागे की लंबाई पर निर्भर करता है। यदि तागे की लंबाई ज़्यादा है तो इसकी जो समय होगा ज़्यादा लगेगा, यदि कम है तो समय कम लगेगा। तो लोलक के तंतु के लंबाई पर, ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, लोलक की लंबाई पर, ठीक है, लोलक की जो तागे की लंबाई होती है उसी पर निर्भर करता है। यदि लंबाई ज़्यादा होगी तो ये समय ज़्यादा लगेगा, लंबाई कम होगी तो समय कम लगेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हमारे पेट में स्थित पाचक रस में मुख्य रूप से होता है, ठीक है, जो हमारा पेट होता है उसमें चार प्रकार के पाचक रस पाए जाते हैं। पहला क्या होता है, पहला हमारा हो गया मान लो एच सी एल हो गया, एच सी एल जो इस ऑप्शन में दिया है, एच सी एल हो गया, एक पाचक रस ये हो गया, ठीक है। इसका ये पचाने में तो नहीं मदद करता है, ठीक है, लेकिन ये क्या करता है, जो हमारा पेट होता है उसके माध्यम को, पेट के माध्यम को ये अम्लीय बना देता है, ठीक है। ये एच सी एल के अम्ल है, ये अम्लीय बना देगा। जब ये अम्लीय बना देगा तो जो प्रोटीन पाचक एंजाइम है पेप्सिन और रेनिन, पेप्सिन और रेनिन, ये जो प्रोटीन पाचक एंजाइम है ये क्रिया करेंगे। पेप्सिन प्रोटीन का पाचन करेगा और रेनिन जो होगा, जो दूध, दुग्ध प्रोटीन होगा, दुग्ध प्रोटीन होगा, जैसे कैसीन होता है, दुग्ध प्रोटीन का नाम क्या है, कैसीन। कैसीन के पाचन में हमारा रेनिन मदद करेगा, ठीक है। उसी प्रकार इसमें थोड़ा ही मात्रा में क्या पाया जाएगा, लाइपेज, लाइपेज ये वसा के पाचन में मदद करता है। तो इसमें से क्या होगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है इस पाचक रस, आ, हमारे पेट में स्थित पाचक रस में मुख्य रूप से होता है, तो ये सी एल, तो मुख्य रूप से हमारा एच सी एल होता है, उसके साथ साथ पेप्सिन, रेनिन, लाइपेज भी पाए जाते हैं। और एक प्रश्न और पूछा जाता है, यदि कोई व्यक्ति शराब पीता है तो शराब का एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है, तो ये शराब का एब्जॉर्प्शन जो होता है हमारे पेट में, पेट का मतलब क्या हो गया, स्टमक, मतलब अमाशय, ठीक है, अमाशय में इसका एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। और हमने आपको बताया था जो शराब होता है एक ग्राम शराब से 30 किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिए, आपकी एग्जाम में ये सब बहुत ज़्यादा मदद करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि मानव हृदय का सबसे मजबूत कक्ष होता है, ठीक है। अगर हम बात करें मानव हृदय की तो ये चार भागों में डिवाइड होता है, ठीक है, ये चार भागों में डिवाइड होता है। ऊपर क्या होते हैं, ऊपर अलिंद होते हैं, जिसे आर्टरी कहा जाता है, नीचे होता है निलय। इधर हो गया आपका बायां अलिंद, ये हो गया बायां निलय, इधर दायां निलय, ये इधर दायां अलिंद। तो हृदय का जो सबसे मजबूत भाग होता है और सबसे बड़ा होता है वो हमारा बायां निलय होता है, ठीक है। हृदय चार भागों में विभक्त होता है, ठीक है, चार भागों में विभक्त होता है। उसमें से जो बायां निलय होता है वो सबसे मजबूत और सबसे बड़ा होता है। इसलिए कहा जाता है कि जो हमारा हृदय है वो क्या है, वो बाईं तरफ हल्का सा झुका हुआ है। तो झुका हुआ तो ये जो बाईं वाला जो ज़्यादा पार्ट है वही क्या है, बायां निलय है। और वहाँ वो सबसे मजबूत होता है क्योंकि वहाँ से प्रेशर के साथ जो ब्लड होता है पूरे शरीर में प्रवाहित होता है। तो यदि वो मजबूत नहीं होगा, बड़ा नहीं होगा, तो पूरे शरीर को ब्लड की सप्लाई नहीं कर पाएगा। तो मानव हृदय कितने कक्ष में बटा होता है, चार कक्ष में। सबसे बड़ा कक्ष और सबसे मजबूत बायां निलय होता है, ठीक है, बायां निलय होता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, परमाणु बम बनाने के लिए सामान्यतः निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो परमाणु बम यदि आपको बनाना है तो आप यूज करेंगे यूरेनियम का, ठीक है, यूरेनियम, यूरेनियम 235 का प्रयोग परमाणु बम बनाने में किया जाता है। और परमाणु बम में क्या होता है, एक अनियंत्रित अभिक्रिया होती है। यदि इसी को नियंत्रित किया जाता है तो परमाणु भट्टी बनाई जाती है जिससे विद्युत का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। लेकिन जब ये अनियंत्रित रूप से फटते हैं तो इसी ये विनाशक हो जाते हैं और इसी को परमाणु बम की संज्ञा दी जाती है। तो परमाणु बम बनाने में हम यूरेनियम 235 या प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का प्रयोग करते हैं, ठीक है, दो सौ उनतालीस प्लूटोनियम का उपयोग करते हैं या तो यूरेनियम 235 का उपयोग करते हैं। और परमाणु भट्टियों में हम ज़्यादातर थोरियम का प्रयोग करते हैं, ठीक है, थोरियम का प्रयोग करते हैं। और ये थोरियम का भारत में सबसे ज़्यादा भंडार पाया जाता है और सबसे ज़्यादा भारत में केरल, केरल के तटवर्ती इलाकों में सबसे ज़्यादा इसका भंडार पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो डॉट डॉट प्रोटीन का एक उत्कृष्ट और सस्ता स्रोत है तथा कम कैलोरी वाले शाकाहारी भोजन का अच्छा विकल्प है। यदि आप शाकाहार हैं, ठीक है, आप मांस नहीं खाते हैं तो आपको दालें खानी चाहिए। अगर यहाँ दालें अगर नहीं है तो आपको फलियाँ खानी चाहिए, ठीक है, जिसे बीन्स कहा जाता है। तो यदि आप बीन्स खाते हैं तो उसमें आपको कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है, तो इस प्रकार ऊर्जा ज़्यादा नहीं मिलेगी। अगर कार्बोहाइड्रेट आपको ज़्यादा नहीं मिला तो आपको प्रोटीन मिल रहा है। तो प्रोटीन का यदि अच्छा स्रोत जिससे आपको ज़्यादा कैलोरी ना मिले और शाकाहार में रहें तो आपको दालें लेनी चाहिए या तो आपको फलियाँ खानी चाहिए, ठीक है। हरी पत्तीदार सब्जियों से आपको मिनरल्स ज़्यादा मात्रा मिलते हैं, फाइबर मिलता है, आपके स्वस्थ रखता है, आपको जवान बनाए रखता है, ठीक है।
अगला बात करें, भारत में कुल सिंचाई का 45 प्रतिशत तथा घरेलू पानी का डॉट डॉट भूजल रिजर्व से आता है। तो जो सिंचाई का 45 प्रतिशत जो पीने का पानी होता है वो हम अपने 80 प्रतिशत भाग भूजल से भूजल से ग्रहण करते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप सबसे निवेदन है कि भूजल जल को भूमि में सुखवाने का ज़्यादा प्रयास करिए, उसे नालियों के माध्यम से नदियों में या नालों में या समुद्र में डालने का प्रयास ना करिए, क्योंकि यदि भूजल सूख गया तो आपके घर में पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत शुरू हो जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि 18 कैरेट सोने में तांबा या चांदी जैसे अन्य धातुओं का कितना प्रतिशत होगा, ठीक है। यदि कोई 18 कैरेट का सोना है तो उसमें तांबा या चांदी जैसे अन्य धातु कितना होगा, तो आपको ये निकालना आना चाहिए, ठीक है। यदि सोना एकदम शुद्ध है तो होगा 24 कैरेट का, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि सोना 24 कैरेट का नहीं है, 18 कैरेट का, तो उसमें अशुद्धि कितनी होगी, 18 घटा देंगे 24 से तो हमारा आ जाएगा 6 कैरेट। 6 कैरेट की अशुद्धि है तो प्रतिशत में कितनी अशुद्धि है, तो जितनी अशुद्धि है उसको आप ऊपर रखिए और जो सोने का एक्चुअल कैरेट है उसको आप नीचे रखिए और उसे 100 से गुणा कर दीजिए, आपको पता चल गया प्रतिशत अशुद्धि। 6 से काटेंगे 6 के 6, 6 चौक 24, 4 से काटेंगे जाएगा 25 परसेंट। कहने का मतलब उस सोने में 25 परसेंट या तो तांबा मिला हुआ है या तो उसमें चांदी मिली हुई है, तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आपको निकालना आना चाहिए, निकालने के लिए करना कुछ नहीं है, आपको शुद्ध सोने का कैरेट पता होना चाहिए जो कि होता है 24 कैरेट। जितना आपको दिया जाए, मान लेते हैं यहाँ पे आपको 18 दिया गया था, आपको 18 ना दे के मान लेते 16 दिया गया होता, ठीक है, 16 दे दिया गया होता तो 24 से आप 16 घटाते तो आ जाता 8। तो 8 कैरेट की अशुद्धि है कितने में, 24 में, ठीक है। 8 कैरेट जितनी की अशुद्धि ऊपर रखिए, जो ओरिजिनल सोने का कैरेट है उसको नीचे रखिए और गुणा कर दीजिए किससे, 100 से। 8 त्रिक चौबीस, 3 से काटेंगे ये जाएगा 33 सही 1/3 बार, तो इतने प्रतिशत उसमें क्या हो जाएगी, अशुद्धि हो जाएगी। तो आपको निकालना आना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसें होती कौन कौन सी है, सबसे मुख्य ग्रीन हाउस गैस है CO2, ठीक, CO2 सबसे मुख्य है। इसके साथ क्या है, जल वाष्प है, जल वाष्प है। इसके साथ और क्या है, CFC है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और क्या है, CH4 methane है, ठीक है। ये सब के सब क्या है, नाइट्रस ऑक्साइड है, N2O, हंसाने वाली गैस जिसको सुना दे तो आदमी हंसता रहे। तो ये सब क्या है, ये सब ग्रीन हाउस गैसें हैं। ग्रीन हाउस गैसों का काम क्या होता है, ये जो सूर्य से जो किरणें आ रही हैं उसको पृथ्वी पर आने देती हैं, लेकिन जब ये पृथ्वी से टकरा के रिफ्लेक्ट होकर बाहर जा रही होती है तो उनको ये जाने नहीं देती, ठीक है। जब ये जाने नहीं देंगी, ठीक है, तो ये क्या होगा, हमारी पृथ्वी क्या होगी, गर्म हो जाएगी। हमारी पृथ्वी क्या होगी, ये गर्म होगी, क्योंकि जो विकिरण आ रहे हैं वापस अंतरिक्ष में जा नहीं रहे हैं, तो इसलिए इनको कहा जाता है ग्रीन हाउस गैस, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस जो ठंडे प्रदेश होते हैं, ठंडे प्रदेश में छोटे छोटे ग्रीन हाउस बनाए जाते हैं, ठीक है। इसमें सब्जियां उगाई जाती हैं, छोटे छोटे पेड़ पौधों की बागवानी की जाती है। इसमें जो सूर्य का प्रकाश आ जाता है फिर जाने नहीं पाता, इसलिए इनको काम भर की एनर्जी मिल जाती है और ये उग जाते हैं, तो इसी से ग्रीन हाउस नाम आया, ठीक है। तो सबसे मुख्य ग्रीन हाउस गैस क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। इसकी मात्रा हमारे वायुमंडल में कितनी है, पॉइंट जीरो थ्री पहले थी, लेकिन अब बढ़ के पॉइंट जीरो फोर के आसपास हो गई है, ठीक है, पॉइंट जीरो फोर के आसपास हो गई। इससे हमारा वैश्विक तापमान बढ़ रहा है, तो ये हो जाएगा। लेकिन अगर नहीं है तो इसमें से नाइट्रोजन नहीं है। नाइट्रोजन हमारे वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट पाया जाता है। यदि यही ग्रीन हाउस गैस होती तो बहुत भयावह स्थिति हो जाती। तो ऑक्सीजन पाया जाता है इक्कीस परसेंट के आसपास। तो इस प्रकार टोटल नाइन्टी नाइन परसेंट जो हमारी गैसें हैं उसके दो गैसें मिलकर बनाती है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। बाकी एक परसेंट में एक परसेंट में बाकी सभी गैसें होती हैं, ठीक है। तो मेथेन हो गया हमारा, जलवाष्प हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये सब के सब ग्रीन हाउस गैसें हैं। सी एफ सी हैं, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, सब ग्रीन हाउस गैसें हैं, जबकि नाइट्रोजन ग्रीन हाउस गैस नहीं है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि जब बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर का मतलब खाने वाला सोडा, ठीक है, जिसे गांव में कहते हैं मीठा सोडा, पानी में मिलाया जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? तो उस समय निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और यही वो गैस है जो आग बुझाने में काम आता है। तो अग्निशामक यंत्रों में भी क्या डाला जाता है, बेकिंग सोडा, ठीक है, डाला जाता है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, जाएगा तो आप बताइएगा कि अग्निशामक यंत्रों में बेकिंग सोडा पड़ता है। बेकिंग सोडा क्या था, खाने वाला सोडा, जिसे घर पे सामान्यतः मीठा सोडा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यह एक प्रकार का क्षार है, यदि इसको पानी में डाल दिया जाए तो इससे बुदबुदाहट होगी, उस बुदबुदाहट में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, ठीक है। और एक और होता है धोवन सोडा, ठीक है, धावन सोडा, धोवन सोडा कहा जाता है, उसका नाम होता है, इसका नाम होता है खाने वाले सोडा का आ, सोडियम बाई कार्बोनेट, ठीक है। दूसरा सोडा हो गया धावन सोडा, उसका नाम होता है sodium carbonate N A two C O three. एक और होता है कास्टिक सोडा, जिसका फार्मूला था एन ए ओ एच। ये तीनों याद रखिए, तीनों से प्रश्न पूछे गए। ये हमारा खाने का सोडा, ये हमारा धोने का सोडा, तो ये हमारा हो गया कास्टिक सोडा।
ये हमारा हो गया कास्टिक सोडा। तो इस प्रकार इन तीनों सोडों का जो फार्मूला है, जो खाने वाला है उसमें हाइड्रोजन लग गया है, तो इसमें हाइड्रोजन हट के नाइट्रोजन की संख्या दो हो गई है और इसमें एक नाइट्रोजन साथ हाइड्रोक्सिल ग्रुप OH ग्रुप जुड़ गया है। तो आप इन तीनों को आप याद रखिएगा, तीनों से प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि मनुष्य में अग्र चर्वणक दांतों का चर्वणक दांतों के साथ अनुपात है, ठीक है। सबसे पहले ये जान लेते हैं मनुष्य में कितने प्रकार के दांत होते हैं, ठीक है। मनुष्य में चार प्रकार के दांत होते हैं। एक हो जाएगा इंसीजर, ठीक है, एक हो जाएगा कैनाइन, एक होता है प्रीमोलर, एक होता है मोलर, ठीक है। इंसीजर, इससे हम क्या करते हैं, बर्फी खाते हैं। बर्फी आपको मिलेगी खाने के लिए तो आप क्या करेंगे, आप इंसीजर से जो काटने वाली दांत हैं, ये वाले आगे वाले, इनसे आप काट के खाएंगे। कैनाइन, ये चीरने फाड़ने वाले होते हैं। जब आपको कोई केबल छीलनी होती है तो आप इसी से पे रख के आप उसको छीलते हैं, या आप गन्ना छीलते हैं तो आप कैनाइन से छीलते हैं, ठीक है। केबल या गन्ना आप छीलने के लिए किसी चीज़ को चीरना फाड़ना हो तो आप कैनाइन का प्रयोग करते हैं। प्री मोलर, ठीक है, आगे वाले जो जिनसे आप पूछते हैं वो प्री मोलर हो गए, ठीक है। और पीछे वाले जो चबाने के लिए दांत होते हैं वो मोलर होते हैं। यदि हम बच्चों की बात करें, ठीक है, जो बच्चे की बात अगर हम करें तो उनमें बीस दांत होते हैं, ठीक है, जिनमें से उनका दंत फार्मूला होता है दो इंसीजर, एक कैनाइन, ठीक है, प्री मोलर नहीं होते, और दो मोलर। तो इक्कीस जीरो दो फार्मूला था डेंटल फार्मूला बच्चों का। और जब वयस्क की बात करते हैं तो इक्कीस तेईस, ठीक है, तो इक्कीस जीरो दो इक्कीस तेईस ये क्या डेंटल फार्मूला है। तो ये डेंटल फार्मूला कहाँ काम करता है, जैसे यदि हम अपने दांतों को चार भागों में बांट दें तो ये एक भाग में दो इंसीजर, एक कैनाइन, ठीक है, और जीरो प्री मोलर और दो मोलर, ये बच्चों में होगा, ठीक है, बच्चों में होगा। लेकिन जब वयस्क हो जाएंगे तो इसके एक भाग में दो इंसीजर, एक कैनाइन, दो प्री मोलर और तीन मोलर पाए जाएंगे। तो पूछ रहा है अग्र चर्वणक मतलब प्री मोलर और मोलर मतलब चर्वणक के बीच में कौन सा अनुपात होता है, दो अनुपात तीन का अनुपात हो जाएगा, ये हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। जो दूध के दांत हैं ये आठ वर्ष की उम्र तक आते आते गिर जाते हैं, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि यकृत के विषहरण के दूसरे चरण के दौरान कौन से अणु अपशिष्टों के साथ संलग्न हो जाते हैं और उन्हें शरीर से बाहर निकाल देते हैं। तो जो विषहरण का दूसरा चरण होता है उसमें जो हमारे प्रोटीन है, ठीक है, प्रोटीन है वो विषैले पदार्थों के साथ जुड़ जाते हैं और शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। पहले प्रोटीन और प्रोटीन के साथ एक चीज़ और है कि प्रोटीन जब टूटता है प्रोटीन जब टूटता है तो ये बताता बनाता है अमोनिया, ठीक है, अमोनिया ये क्या है, ये विषैली है शरीर के लिए। तो यकृत क्या करता है, इस ये अमोनिया को यूरिया में बदल देता है और ये यूरिया क्या होता है, ये किडनी में जाके फिल्ट्रेशन के द्वारा अलग हो जाता है और मूत्र के थ्रू हमारे शरीर से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये काम होता है यकृत का, यकृत बहुत ही ज़्यादा काम करता है। अगला, और यहाँ पे देखिए फिर से वसा, कार्बोहाइड्रेट, Vitamin आ गए। अच्छा, यदि आपसे पूछा जाए कि आपके शरीर को, आपके शरीर को सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे मिलती है, ठीक है, आपके शरीर को सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे मिलती है, तो आप वसा नहीं लगाएंगे, ठीक है। कारण क्या है, ठीक है, ये देख लीजिए कारण क्या है कि आप वसा नहीं लगाएंगे, क्योंकि वसा से तो चलो ठीक है साढ़े नौ किलो कैलोरी ऊर्जा मिल रही है और कार्बोहाइड्रेट से चार किलो कैलोरी ऊर्जा मिल रही है, प्रोटीन से चार, लेकिन फिर भी नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि आप अपने भोजन में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, ठीक है। आप अपनी थाली में एक थाली चावल लेते हैं लेकिन एक चम्मच से ज़्यादा घी नहीं डालते। तो जब आप वसा एक चम्मच खा रहे हैं तो आपके शरीर को वसा से ऊर्जा कैसे ज़्यादा मिलेगी? आप सबसे ज़्यादा लेते हैं रोटी लेते हैं, आप सबसे ज़्यादा चावल खाते हैं, तो इसलिए आपके शरीर के लिए ऊर्जा का जो मुख्य स्रोत है वो कार्बोहाइड्रेट है। यदि ये प्रश्न आता है तो आपको कार्बोहाइड्रेट ही लगाना पड़ेगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि निम्न में से किस प्रकार के कोयले में सबसे अधिक कार्बन सामग्री होती है? तो जो आपका एंथ्रासाइट कोयला होता है सबसे अच्छा कोयला होता है, ठीक है, इसमें पचासी से पंचानवे प्रतिशत तक कार्बन पाया जाएगा, ठीक है। एंथ्रासाइट सबसे अच्छा कोयला होता है और पीट सबसे खराब कोयला होता है, ठीक है। दूसरे नंबर का बिटुमिनस होता है, तीसरे नंबर का लिग्नाइट, इसमें पैंसठ परसेंट के आसपास कार्बन होता है और इसमें क्या होता है पैंतालीस परसेंट के आसपास कार्बन पाया जाता है। तो सबसे अच्छा कोयला हमारा हो गया एंथ्रासाइट, जो कि भारत में बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। भारत में सबसे ज्यादा बिटुमिनस कोयला पाया जाता है, बिटुमिनस लिग्नाइट दूसरे और तीसरे नंबर कोयला, पीट सबसे खराब कोयला है, ठीक है। तो इसलिए आप याद रखिएगा एंथ्रासाइट सबसे अच्छा कोयला है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक न चिपकने वाले बर्तन की सतह पर लेपित किया जाएगा? तो वो, वो होता है आपका टेफ्लॉन, ठीक है। टेफ्लॉन जो होता है इस ये इस पे ना तो किसी एसिड का, ना तो किसी अम्ल का, ना तो किसी क्षार का, ना तो इस पे ताप का, इन सभी का इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ठीक है, इन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, इसलिए टेफ्लॉन का लेपन कर दिया था। और ये बर्तन, ऐसे बर्तन जो होते हैं वो खाने चिपकते नहीं इसमें, ठीक है। और टेफ्लॉन बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, इसलिए अब जो गाड़ियाँ आती हैं, जो अच्छी गाड़ियाँ आती हैं, उन पे जब पेंटिंग की जाती है, पेंटिंग के बाद पेंटिंग के बाद क्या होता है, टेफ्लॉन की कोटिंग चढ़ा दी जाती है, टेफ्लॉन उस पर ऊपर चढ़ा दिया जाता है, इसलिए उस पर क्या होता है स्क्रैच जल्दी नहीं आते, क्योंकि बहुत हार्ड होता है और उसे नॉर्मली जल्दी स्क्रैच नहीं आएंगे। तो टेफ्लॉन क्या होता है वो ना चिपकने वाले बर्तन बनाने में और पेंट के ऊपर कोटिंग की जाती है जिससे उस पर स्क्रैच ना आए, ठीक है। इस पर अम्ल, क्षार और तापमान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला प्रश्न है, ध्वनि तरंग की कौन सी विशेषता इसके तारत्व को तय करती है? तो इसका जो तारत्व है, ठीक है, जो ध्वनि तारत्व है कि आदमी कितना तीखा बोला, मतलब कितना तीक्ष्ण बोलेगा, क्या कितना मोटा बोलेगा, ये आवृत्ति पर निर्भर होती है, ठीक है। जैसे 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 आवृत्ति बढ़ती जाएगी, ठीक है, आवृत्ति यदि आपकी आवाज़ की बढ़ेगी तो आवृत्ति बढ़ने के साथ क्या होगा, तारत्व अपने आप भी बढ़ जाएगा, और तारत्व बढ़ेगा तो आवाज़ पतली होगी, ठीक है, आवाज़ पतली होगी। इसलिए औरतों की आवाज़ पतली होगी कि उनकी आवृत्ति ज़्यादा होगी। यदि आवृत्ति कम होगी तारत्व कम हो जाएगा और आवाज़ मोटा हो जाएगा। इसलिए जो हम लोग की आवाज़ होती है ये मोटी होती है, ठीक है, उतनी सुरीली नहीं होती है। आवृत्ति पर निर्भर करता है। आवृत्ति का अगर बात करें तरंगदैर्घ्य से क्या रिलेशन है, तो उल्टा, यदि आवृत्ति बढ़ेगी तरंगदैर्घ्य घटेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि हार्मोन इंसुलिन हमारे शरीर में किस ग्रंथि द्वारा निर्मित होता है। ठीक है, हमारे शरीर में एक ग्रंथि होती है जिसका नाम अग्नाशय है, ठीक है। अग्नाशय हमारे शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। सबसे बड़ी ग्रंथि अगर बात करें तो यकृत, हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है, जो डेढ़ से दो किलो की होती है, ठीक है। जिसे रासायनिक सभी रासायनिक क्रिया यही होती है, ठीक है। और ये क्या करता है यकृत, ये बिलिरुबिन जिसे बाइल कहते हैं उसका सिक्रेशन करता है और जाके गाल ब्लैडर में इसको स्टोर कर देता है, ठीक है। गाल ब्लैडर क्या करता है, पित्ताशय जिसे कहा जाता है, पित्ताशय बाइल को स्टोर करता है, लेकिन बाइल बनती कहाँ, यकृत में। यकृत क्या हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। अग्नाशय हमारे शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, लेकिन ये मिश्रित ग्रंथि है। लेकिन ये क्या है, ये मिश्रित ग्रंथि है। थायराइड सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। और एक ग्रंथि होती है पीयूष, पीयूष ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि है, लेकिन ये मास्टर ग्रंथि कही जाती है। तो बात करें इंसुलिन हार्मोन की, ठीक है। इंसुलिन जो हार्मोन है वो हमारे शरीर में अग्नाशय के द्वारा, अग्नाशय पे एक लैंगरहैंस की, लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं, दीपिकाएं पाई जाती हैं। और इन दीपिकाओं पर तीन सेल अल्फा, बीटा और गामा सेल पाई जाती हैं, ठीक है। अल्फा से ग्लूकेगान, ग्लूकेगान, बीटा से इंसुलिन और गामा डेल्टा से, ठीक है, गामा नहीं डेल्टा होता है, डेल्टा से सोमैटोस्टैटिन का का सिक्रीशन होता है। यही जो इंसुलिन होता है, इसकी यदि हमारे ब्लड में कमी हो जाती है, इसका सिक्रीशन सही से नहीं होता, कम होता है, तो मधुमेह नामक रोग हो जाएगा, मधुमेह नामक रोग हो जाता है, ठीक है। तो जो इंसुलिन हार्मोन है उसका सिक्रीशन अग्नाशय की लैंगरहैंस की दीपिकाओं के द्वारा होता है। उसमें तीन दीपिकाएं पाई जाती है, अल्फा, बीटा और डेल्टा, और जिसकी जो बीटा सेल है, ठीक है, उन्हीं से इंसुलिन का सिक्रीशन होता है। यदि इनसे इंसुलिन का सिक्रीशन कम होने लगता है तो मधुमेह नामक रोग हो जाता है, ठीक है। और अग्नाशय जो होता है ये संपूर्ण पाचक एंजाइमों को ये सिक्रीट करता है। अगर पूछा जाए कि पूर्ण पाचक एंजाइम कहाँ सिक्रीट होता है तो आपके अग्नाशय से, ठीक है। और थायराइड क्या है, सबसे बड़ी मिस अंतःस्रावी ग्रंथि है, और जब इसमें आयोडीन की कमी हो जाती है तो ये ग्रंथि क्या होती है, फूल जाती है, ठीक है, घेघा रोग हो जाता है। अगला प्रश्न, प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका एक महीन सफेद पाउडर है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है तो इसमें कैल्शियम जरूर होगा, तो कैल्शियम केवल एक ऑप्शन में आपको दे, कैल्शियम सल्फेट, ठीक है। तो कैल्शियम सल्फेट जो होता है ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का इसका क्या है, सूत्र है, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका एक महीन सफेद पाउडर है, तो कैल्शियम सल्फेट का ये महीन पाउडर है। और इसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, मूर्तिकार मूर्ति बनाने में, मूर्ति बनाने में, मूर्तिकार मूर्ति बनाने में इसका उपयोग करते हैं। डॉक्टर करते हैं प्लास्टर चढ़ाने में, डॉक्टर जो होते हैं वो प्लास्टर बना चढ़ाने में, पैरों अगर हड्डियां टूट गई तो प्लास्टर। और आप घरों में पीयूपी कराने में प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग होता है। तो मूर्ति बनाने में, डॉक्टर प्लास्टर चढ़ाने में और पीओपी बनाने में, पीओपी कराने में घर का प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग होता है, और कैल्शियम सल्फेट होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखें तो चंद्रयान फर्स्ट, भारत का चंद्रमा पर पहला मिशन किस तारीख को श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक प्रेषित किया गया? तो ये प्रेषित आपका किया गया था 22 अक्टूबर 2008 को और 30 अगस्त 2009 तक इसने कार्य किया था, ठीक है। तो जो चंद्रयान फर्स्ट था वो 22 अक्टूबर 2008 को प्रेषित किया गया था। अच्छा, अब हमें कमेंट करके ये बताइए कि चंद्रयान टू कब छोड़ा गया था, ठीक है, मोदी के युग में छोड़ा गया। तो ये चंद्रयान टू कब छोड़ा गया आप ये बताइए। और चंद्रयान फर्स्ट जो था 22 अक्टूबर 2008 को यहाँ से छोड़ा गया था। अगला प्रश्न हमारा है कि अंटार्कटिका में भारत का नया बेस जिसे 2015 में अधिकृत किया गया, जिसका निर्माण एक सौ चौदह एक सौ चौंतीस जहाज रानी कंटेनर से किया गया, का क्या नाम है? तो वो है भारती, ठीक है। अंटार्कटिका में हमारे दो बेस पहले थे, एक गंगोत्री, दूसरा मैत्री, ठीक है। ये दो बेस पहले पे थे। एक तीसरा बेस, ठीक है, अभी जल्दी में बनाया गया 2015 में, उसका नाम क्या है, भारती है, ठीक है। ये इसलिए बनाए जाते हैं वहाँ पे शोध करने के लिए, ठीक है, विभिन्न प्रकार के शोध करने के लिए ये से बेस बनाए जाते हैं, जिससे हम नई चीज़ों, नई वैक्सीन या नए तत्वों की खोज कर सकें, ठीक है। इस प्रकार अंटार्कटिका में भारत के भी तीन बेस हैं। अगला प्रश्न है, भारत का पहला नाभिकीय पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत, ठीक है, जो आई आईएनएस अरिहंत है, किस जहाज निर्माण केंद्र पर बनाया गया? तो ये हमारा बनाया गया था विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है, ठीक है। यहीं पे आईएनएस अरिहंत को बनाया गया था, ठीक है, और विशाखापत्तनम में। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि उपवास के बाद रक्त शर्करा का स्तर कितना होने पर मनुष्य प्री डायबिटिक माना जाएगा, ठीक है। उपवास के बाद देखिए, उपवास के बाद आपके ब्लड में शुगर का लेवल सौ से कम होना चाहिए, ठीक। अगर आप उपवास दिन भर का रखे हैं, ठीक है, दूसरे दिन आप चेक कर रहे हैं तो आपका शुगर सौ से कम आना चाहिए, ठीक है। और यदि आपका शुगर सौ से अधिक है, मतलब सौ से एक सौ पच्चीस के बीच आ रहा है, तो आप प्री डायबिटिक माने जाएंगे, ठीक है, प्री डायबिटिक माने जाएंगे। तो अच्छा, आप हमें ये बता दीजिए कि अगर खाना खाने के पहले चेक कराएं और खाना खाने के बाद चेक कराएं तब कितना आना चाहिए? तो यदि आप खाना खाने के पहले चेक करा रहे हैं तो सत्तर से एक सौ तीस के बीच में आपका ब्लड शुगर आना चाहिए। खाना खाने के पहले सत्तर से एक सौ तीस के बीच में आपका ब्लड शुगर आना चाहिए। और खाना खाने के आधे घंटे बाद यदि आप चेक कराते हैं तो एक सौ अस्सी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ब्लड शुगर को लेकर मैंने जो तीन से चार पॉइंट बनते थे सबको मैंने यहाँ एक्सप्लेन किया है। आपसे भी निवेदन है प्लीज़ यदि अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को रोक के शेयर कर दीजिए, क्योंकि पंद्रह दिन के मेहनत के बाद ये सभी प्रश्न मैं इकट्ठा कर पाया हूँ, ठीक है। और आप सबकी सुविधा के लिए मैं इसकी डिटेल व्याख्या कर रहा हूँ और व्याख्या उसी लेवल का है जिस लेवल के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। मैंने यहाँ पे ज्ञान का प्रदर्शन बिल्कुल नहीं किया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नारियल के रेशे में शक्तिशाली फैटी एसिड बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इन्हें माध्यम श्रृंखला में क्या कहा जाता है? इन्हें ट्राइग्लिसराइड कहा जाता है। जो नारियल होते हैं उनके जो रेशे होते हैं उनमें ट्राइग्लिसराइड पाया जाता है। ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड है ये हमारे स्मरण शक्ति के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। ये जो बीज होते हैं, जैसे आपके पास हो गया आ, आ, गाजर का बीज हो गया, ठीक है, खीरे का बीज हो गया, या अलसी हो गया, ठीक है, कुमड़े का बीज हो गया, ठीक है, जो कोहड़ा कहते हैं, इन सब का बीज हो गया, उन सब में ओमेगा थ्री पाया जाता है। तो आपको ओमेगा थ्री अगर आपको खाना है तो आपको इन सब के बीज को खाना पड़ेगा, ठीक है। और ट्राइग्लिसराइड कहाँ पाया जाता है? जो फैटी एसिड है वो नारियल के रेशों में पाया जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से मैंने आपको बताया, इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाएगा, ठीक है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है। और रक्त अगर यदि आपको घाव हो गया तो घाव को भरने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। विटामिन बी वन की बात करें तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाएगा। यह चावल में पाया जाता है, इसलिए आपको कहा जाता है कि जब आप चावल पकाएं तो ज़्यादा पानी में ना पकाएं और पानी को फेंकें नहीं, क्योंकि आप देखते हैं कि शादी ब्याह में जब पुलाव बनता है तो पुलाव को चावल पकाया जाता है और पानी को फेंक दिया जाता है, तो उसमें आपको विटामिन कोई नहीं मिलेगा, ठीक है, विटामिन उसका निकल जाता है। तो विटामिन आ, सी, Vitamin बी, ये दोनों कौन हो गए? ये जल में घुलनशील Vitamin हो गए। बात को जरा पेलाग्रा की अगर बात करें तो पेलाग्रा जो होता है vitamin B three, B three की कमी से पेलाग्रा या त्वचा दाद नामक रोग हो जाता है। और रतौंधी जो होता है Vitamin ए की कमी से होता है, इससे Vitamin ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, ठीक है, इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है और इससे रतौंधी नामक रोग होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, बेरी जैसे क्रेनबेरी, स्ट्रॉबेरी और रास्पबेरी में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इन सब में हमारा पाया जाता है मैग्नीज, ठीक है, इसमें मैग्नीज नामक खनिज पाया जाएगा। जितनी भी बेरी होती है उसमें मैग्नीज खनिज पाया जाता है। कैल्शियम अगर आपको लेना है तो कैल्शियम के लिए आपको दूध या अंडा खाना चाहिए और साथ साथ में आपके शरीर में Vitamin डी होना चाहिए, क्योंकि Vitamin डी कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में मदद करेगा। आयोडीन के लिए आपको समुद्री खरपतवार जो होते हैं या समुद्री उत्पाद जो होते हैं उनको खाना चाहिए या आयोडीन युक्त नमक लेना चाहिए। अगर आयोडीन की कमी हो, कमी हो जाएगी तो आपको घेघा नामक रोग हो जाएगा, ठीक है, घेघा रोग हो जाता है आयोडीन की कमी से। यदि आपके शरीर में, आपके ब्लड में आयरन की कमी है तो क्या होगा, तो आपको एनीमिया हो जाएगा। लेकिन यदि इसी के साथ Vitamin बी ट्वेल्व की भी कमी है तो घातक एनीमिया होगी, क्योंकि तब जब आरबीसी जो बनेगी वो परिपक्व आरबीसी नहीं बनेगी, ठीक है, घातक एनीमिया हो जाएगा Vitamin बी ट्वेल्व। और Vitamin बी ट्वेल्व में कौन सा धातु पाया जाता है, तो यहाँ आपका पाया जाता है क्या, कोबाल्ट, कोबाल्ट धातु पाया जाता है Vitamin बी ट्वेल्व में, ठीक है, Vitamin ट्वेल्व में कोबाल्ट धातु पाया जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि काफी सिफारिश की जाने वाली खाद्य पदार्थ ब्रोकली सब्जियों के किस परिवार से संबंधित है? तो कहते हैं ब्रोकली की बात करें तो ब्रोकली फूल गोभी, फूल गोभी से संबंधित है। फूल गोभी सफेद होता है और ब्रोकली जो होती है वो ठीक वैसी ही होती है, लेकिन ये हरी हरी होती है, ठीक है। आप ठेले पे देखोगे सब्जी जो बेचते हैं एक दो ब्रोकली रखे होते हैं, ये काफी महंगा होता है, ठीक है, और ये फूल गोभी का एक भाग है। आलू जो होता है वो क्या होता है, तना होता है, तना होता है आलू, ठीक है। अदरक भी क्या है, तना है। और चुकंदर क्या है, ये जड़ है, ठीक है। ये चुकंदर क्या है, चुकंदर हो गया, गंजी हो गई, ठीक है, गंजी हो गई, ये शकरकंद कहा जाता है, गंजी हो गई, मूली हो गया, ठीक है, गाजर हो गया, ठीक है, टैपियोका हो गया, ये सब के सब क्या है, ये सब जड़ है, ठीक है। चुकंदर, सलजम हो गया, ये सब जड़ है, ठीक है। आलू हो गया, ठीक है, और क्या हो गया आपका गन्ना हो गया, ये सब क्या है, तना है, ठीक है। आपका प्याज हो गया, तना, अदरक, हल्दी, ये सब तना है। तो ये सब आप याद रखिएगा, ना हो तो आप एक बार अपनी कॉपी में अलग से लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि प्रश्न आएंगे जरूर, क्योंकि बहुत आसान प्रश्न आएंगे। और ये सब प्रश्न आपके एनसीईआरटी क्लास छः से दस तक में हैं, मैं दस से ज़्यादा तक की एनसीईआरटी की व्याख्या यहाँ नहीं किया हूँ, ठीक है, इसलिए आपके लिए बहुत जरूरी है।
रक्त स्कंदन के लिए कौन सा Vitamin आवश्यक है? अब मैंने आपको कई बार बताया कि रक्त का अगर स्कंदन करना है तो आपके शरीर में Vitamin के होना चाहिए, और Vitamin के हमारे शरीर में बनता है कहाँ? हमारे इंटेस्टाइन के कोलन में Bacteria के द्वारा ये बनता है। Vitamin ई, अच्छा Vitamin के का जो रासायनिक नाम क्या है? फिलोक्विनोन। Vitamin ई का टोकोफेरॉल, इसकी कमी से बांझपन नामक रोग हो जाता है और इसे ब्यूटी Vitamin भी कहा जाता है। Vitamin डी का कैल्सीफेरॉल, Vitamin ए का रेटिनॉल। Vitamin ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनल, रेटिनॉल। और सब के सभी क्या है? ये वसा में घुलनशील Vitamin है, ठीक है। ये सब के सब क्या है? वसा में घुलनशील Vitamin है। तो सबको आप रिलेट करते हुए पढ़ते जाइए, जिससे आपके सभी चीज कंठस्थ हो। इसलिए मैं बार बार इनको इनकी व्याख्या कर रहा हूँ, क्योंकि आप जब प्रीवियस ईयर प्रश्नों को हल करेंगे तो आपको यहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसलिए आपसे निवेदन है प्लीज़ आप अपने दोस्तों में, अपने घर परिवार, अपने साथियों में इस वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे सबके नंबर ठीक ठाक आ जाए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि रक्त में श्वेत रक्त कोशिकाओं कोशिकाओं की सामान्य संख्या कितनी होती है? तभी मैंने बताया था कि इनकी संख्या हज़ार में होती है। हमने वहाँ बताया था साढ़े चार हज़ार से छः हज़ार के बीच में। तो ऐसा ऑप्शन यहाँ आपको दिख रहा है क्या? साढ़े चार से दस हज़ार के बीच यही एक ऑप्शन दिख रहा है, तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। आरबीसी जो होती है मिलियन में होती है, आरबीसी जो होती है मिलियन में होती है, और जो प्लेटलेट्स होते हैं वो लाख में होते हैं, ठीक है। डेढ़ लाख से तीन लाख होते हैं प्लेटलेट्स होते हैं, ठीक है। और W B C four point five से टेन हज़ार यहाँ दिया है, फोर पॉइंट फाइव से फाइव या सिक्स के हज़ार के आसपास होती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि अल्बर्ट आइंस्टीन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज की थी, ठीक है। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए इनको 1921 में क्या दिया गया? नोबेल पुरस्कार से अल्बर्ट आइंस्टीन को सम्मानित किया गया। प्रकाश विद्युत प्रभाव, इन्होंने बताया जो प्रकाश है ये छोटे छोटे पैकेटों में आता है, ठीक है, तो जिसे हम फोटान कहते हैं। ये प्रकाश जो होता है छोटे छोटे पैकेटों में आता है, ठीक है, सतत नहीं आता है, पैकेट में, छोटे छोटे पैकेट में आता है, जिसे फोटान कहा जाता है। और इनका जो मान होता है एम सी स्क्वायर, इनकी एनर्जी एम सी ई बराबर एम सी स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है, एक फोटान की एनर्जी। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ कठोर पानी में अधिक मात्रा में मौजूद होता है? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम। कठोरता दो प्रकार की होती है, एक अस्थायी एक अस्थायी। जो कठोर जल होते हैं उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम भारी मात्रा में मिला होता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि आलू में ब्लैक हार्ट बीमारी किस कारण होता है? तो जो आलू होता है उसमें ब्लैक हार्ट नामक बीमारी हो जाती है, और ये बीमारी होने का कारण है कि जहाँ पे आलू का भंडारण होता है वहाँ ऑक्सीजन की कमी हो जाए, ठीक है। आलू क्या अंदर से अंदर सड़ने लगता है, ठीक है। जितने भी आप, चाहे गेहूं हो गया, धान हो गया, ठीक है, कोई भी बीज हो, कोई भी दाल हो गई, या आलू हो गया, आप उसको जब रखते हैं किसी जगह पे तो वो एक्सपायर नहीं किए होते, वो जिंदा होते हैं, ठीक है, जिंदा होते हैं, उनको सांस लेने की जरूरत पड़ती है, ठीक है, उनको सांस लेने की ये है कि श्वसन दर कम हो जाती है उनकी, लेकिन सांस उनको लेनी पड़ती है। तो सांस लेंगे लेंगे तो उनके लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, चाहे हम लें सांस, चाहे पेड़ पौधे सांस लें या उनके बीज सांस लें, तो उनके लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी। ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, ऑक्सीजन नहीं है तो वो सेल क्या होंगी, सड़ेंगी। तो जो आलू होता है उसमें ब्लैक हार्ट डिजीज जो होती है वो अगर भंडार में ऑक्सीजन की कमी है तो ये आलू अंदर से अंदर सड़ जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ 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 आपसे बहुत विनम्र निवेदन है कि वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। यार अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। वहाँ पे पूरी पॉलिटी Veeresh सर के द्वारा पढ़ा दी गई है और Veeresh सर ने अभी तक तीन एग्जाम निकाले हैं। वो सबसे पहले टीचर बने, उसके बाद उन्होंने लोअर एग्जाम निकाला, उसके बाद इस समय में वो पीसीएस के पद पर कार्यरत हैं। तो आप उनसे और उनका पॉलिटी विषय रहा है, तो यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पूरा पॉलिटी आप ए टू जेड आप वहाँ पे जाके पढ़िए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द रेशम के कीड़े की वाणिज्यिक पालन को संदर्भित करता है? तो रेशम के कीड़ों की जो वाणिज्यिक पालन है वो हमारा होता है क्या, सेरीकल्चर, रेशम कीट पालन, ठीक है। पिसी कल्चर की बात करें, मत्स्य पालन हो गया, विटीकल्चर अंगूर की खेती हो गई और एपीकल्चर जो होता है मधुमक्खी पालन होता है, ठीक है। इस प्रकार आप चारों या चारों पूछे गए हैं, ठीक है, ये चारों के चारों पूछे गए हैं, इसलिए आप इन चारों को याद रखिए, ठीक है। ये जो प्रश्न है आपको ऑप्शन अलग दिख रहे होंगे, कारण ये है कि जब मैं क्वेश्चन को बना रहा था तो जो ऑप्शन थे उनको चेंज किया हूँ, जिससे एक ही प्रश्न में तीन से चार क्वेश्चन कवर हो जाए, नहीं तो कम से कम साढ़े तीन सौ चार सौ क्वेश्चन बनाने पड़ते। अगला प्रश्न है, वह उपकरण जिसका उपयोग इलेक्ट्रिक सर्किट को वियोजित करने मतलब अलग करने के लिए किया जाता है और इसे पूरा करने के लिए किया जाता है, क्या कहलाता है? तो आपका होता है स्विच। जैसे बल्ब आपके घर में लगा है तो आप चाहते हैं कि बल्ब आपके हिसाब से जले, आपके हिसाब से बुझे, तो आपको एक स्विच लगाना पड़ेगा, ठीक है। जब आप स्विच लगाएंगे, जब चाहेंगे आप उसको जलाएंगे, जब चाहेंगे आप उसको बुझा देंगे। लेकिन जो फ्यूज होता है, ठीक है, फ्यूज में क्या होता है, उच्च प्रतिरोधकता होती है और कम निम्न गलनांक होता है। पूछा जाता है कि फ्यूज में हमारे पास जो फ्यूज लगाए जाते हैं घर में कैसा होना चाहिए, तो उसमें प्रतिरोधकता मतलब प्रतिरोध अधिक होना चाहिए और गलनांक कम होना चाहिए। फ्यूज जो होता है वो इलेक्ट्रिक सर्किट को पूरा करने के लिए नहीं, ये पूरे सर्किट को काटने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। यदि आपके घर में ज़्यादा सप्लाई हो जाए, जितना वोल्टेज चाहिए उससे ज़्यादा सप्लाई आ गई तो फ्यूज उड़ जाएगा, आपके जो उपकरण है वो बच जाएंगे, ठीक है। प्रतिरोध का, का काम होता है, ये धारा जैसे धारा जारी, ज़्यादा धारा जारी आप प्रतिरोध लगा देंगे, ठीक है, तो धारा का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो धारा के बहाव को कम करने के लिए प्रतिरोध। ट्रांजिस्टर जो होता है ये ये क्या होता है, ट्रांजिस्टर जो जिसमें सिलिकॉन और जर्मेनियम के बने होते हैं, ये सिग्नल भेजने के काम आते हैं, ठीक है, सिग्नल भेजने के काम आते हैं और सिग्नल को ये रिसीव भी करते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, तो स्विच लगाए जाते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट को वियोजित तौर से पूरा करने के लिए, ठीक है, कभी आप फ्यूज पे नहीं टिक करिएगा। थायराइड ग्रंथ के सामान्य कामकाज के निम्नलिखित में से पोषक तत्वों में कौन सा आवश्यक है? तो यदि आप थायराइड ग्रंथ के सामान्य कामकाज चाहते हैं, आपको घेंघा रोग ना हो, तो आपको आयोडीन युक्त नमक लेना चाहिए और आयोडीन जो होता है आपके मानसिक विकास के लिए भी आवश्यक होता है, ठीक है। और पोटेशियम जो होता है, पोटेशियम आपके हृदय के जो मसल्स हैं उसको स्वस्थ रूप स्वस्थ रखने के लिए और सुचारू रूप से काम करने के लिए, आपका बीपी ना बढ़े, आपको पैरालिसिस ना हो, इसके लिए आपको अपने भोजन में पोटेशियम भी लेना चाहिए। आपको भोजन में पोटेशियम लेना चाहिए, सेब में पोटेशियम पाया जाता है। आपकी हड्डियां मजबूत रहे, ठीक है, इसके लिए आपको कैल्शियम लेना चाहिए और कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन हो इसलिए आपको विटामिन डी लेना चाहिए, आपको धूप में थोड़ी देर बैठना चाहिए, ठीक है। और अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि प्रतिध्वनि सुनने के लिए न्यूनतम दूरी क्या होती है। अभी मैंने आपको बताया था ध्वनि की चाल कितनी होती है, तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड। कहने का मतलब अगर पॉइंट एक सेकंड में बात करूँ तो ये लगभग तैंतीस पॉइंट टू मीटर या मान लो चौंतीस मीटर जाएगा। तो जो ध्वनि होती है हमारे कान पर पॉइंट एक सेकंड तक रहती है। जैसे मैं अगर कुछ बोल रहा हूँ तो आपके कान के अंदर एक पॉइंट एक सेकंड के लिए रहेगी। यदि कोई ध्वनि हमारे पास, जैसे मैं कुछ बोला, वो एक सेकंड के बाद, मतलब पॉइंट एक सेकंड के बाद अगर आएगी तो हमें सुनाई पड़ेगी। तो यदि मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, ठीक है, यहाँ से सत्रह मीटर पे एक दीवार है, ध्वनि यहाँ से गई, यहाँ से टकराई और फिर यहाँ से वापस आई मेरे पास, तो यदि ये दूरी तय करने में उसे पॉइंट वन सेकेंड लग गया तो ये जो प्रतिध्वनि आएगी वो हमें सुनाई पड़ेगी, ठीक है। और पॉइंट वन सेकेंड में ये ध्वनि कितनी दूरी तय करेगी, चौंतीस मीटर। ये दूर कितना है, सत्रह मीटर। सत्रह गया, सत्रह आया तो चौंतीस मीटर हो गया ना। तो जब चौंतीस मीटर हो गया तो प्रतिध्वनि हमें सुनाई पड़ेगी। तो इसलिए प्रतिध्वनि सुनने के लिए व्यक्ति की जो जहां से लौट के ध्वनि आ रही है उसकी दूरी सत्रह मीटर होनी चाहिए, न्यूनतम दूरी है अगले, ठीक है। और ध्वनि की जो तीव्रता होती है मापने के लिए हम डेसिबल, ठीक है, डेसिबल का प्रयोग करते हैं, ठीक है, डेसिबल का प्रयोग करते हैं ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए। अगला प्रश्न है, जेट इंजन किस घटना के आधार पर काम करता है, ठीक है। जेट इंजन जो होता है रेखीय संवेग संरक्षण के नियम पर काम करता है। हमारा जो जेट इंजन होता है वो रेखीय संवेग संरक्षण पर काम करता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि पारद मिश्रण या अमलगम कहलाने के लिए किस मिश्र धातु में निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है। यदि आप किसी भी चीज का अमलगम बना रहे हैं, ठीक है, कोई भी धातु है आप उसका अमलगम बनाना चाहते हैं तो आपको उसमें पारा, तो आपको उसमें पारा जरूर मिलाना पड़ेगा, ठीक है। यदि आप उसमें पारा मिलाएंगे तभी अमलगम बनेगा। जैसे आपको शरबत बनाना है, ठीक है, आपको शरबत बनाना है तो आप उसमें क्या मिलाएंगे, जल लेंगे, जल के बाद उसमें जो मन करेगा मिलाएंगे, आपका शरबत बनके तैयार हो जाएगा। उसी प्रकार का आपको अमलगम बनाना है तो आप सबसे पहले पारा लेंगे, अब इस पारे में चाहे जो मिलाएंगे आपका अमलगम तैयार हो जाएगा। केवल पारा जो होता है लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता है, पारा क्या होता है, लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, और दूसरी बात यह जो चांदी होता है, ठीक है, चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। कोबाल्ट Vitamin बी ट्वेल्व में पाया जाता है, ठीक है। और दो प्रश्न यहाँ से और आप याद रखिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गतिशील संयमता की एसआई इकाई क्या है, ठीक है। गतिशील संयमता की जो एसआई इकाई है ये है हमारा पास्कल सेकंड, ठीक है। इसे पॉइज या डेका पॉइज भी कहा जाएगा, डेका पॉइज। तो गतिशील संयमता की इकाई पास्कल सेकंड या पॉइज या डेका पॉइज होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक हैबर विधि का प्रयोग करके बनाया जाता है? तो हैबर विधि से अमोनिया निर्माण की विधि हम लोग हाई स्कूल में पढ़े थे, ठीक है। हैबर विधि से क्या बनाया जाता है? अमोनिया, जिसमें नाइट्रोजन गैस लिया जाता है वायु की उपस्थिति में, ठीक है, और प्लस वायु की उपस्थिति में इसको आयरन कैटालिस्ट के प्रेजेंट में गर्म करेंगे, ठीक है, तो ये अमोनिया बनेगा, ठीक है। अमोनिया ये बनके तैयार होता है, ये कहलाता है हैबर विधि, ठीक है। हैबर विधि से आप क्या बनाते हैं? अमोनिया बनाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, ओजोन। ओजोन का जो सीएफसी गैस होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो वायुमंडल में हमारी जो समताप मंडल में ओजोन की परत है उसको ये तो काट रही है। अगर ओजोन परत जो होगा इसी प्रकार उसमें छेद होता जाएगा तो अल्ट्रावायलेट रे हमारे पृथ्वी पर आने लगेंगी और अल्ट्रावायलेट रे से कैंसर की संभावना बढ़ती चली जाएगी। और कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है, इसे ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है, ठीक है। Green house gas, house gas मुख्य रूप से कहा जाता है। इसकी मात्रा वायुमंडल में पॉइंट जीरो थ्री, यदि पॉइंट जीरो फोर परसेंट आता है तो भी आप इसके सही करेंगे, ठीक है। जो ड्राई आइस होता है, ड्राई आइस वो भी क्या होता है? सूखा कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है उसी को ड्राई आइस का नाम भी दिया जाता है, इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है, इसे याद याद रखिएगा। और सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, इससे क्या होता है? H two S O four बन जाता है जो अम्ल वर्षा में मदद करता है, ठीक है। एच एन ओ थ्री ये भी क्या होता है? अम्ल वर्षा कराता है, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। तो इस व्याख्या में मैं जितने शब्द बोल रहा हूँ हर जगह से प्रश्न पूछे गए हैं, तो आप इन सबको जरूर याद रखिएगा, ठीक है।
जब पानी मिलाने के बाद मिश्रण में भारी घटक नीचे सतह पर बैठ जाते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो यदि आप पानी मिला रहे हैं और पानी मिलाने के बाद जो भारी घटक हैं नीचे बैठ जा रहे हैं उसे कहा जाएगा अवसादन, ठीक है, उसे अवसादन कहा जाएगा। ठीक है, अवसादन क्या है? जैसे आपके पास एक गिलास पानी है, इसमें आपने मिट्टी मिला दिया, एक गिलास पानी है, इसमें आपने मिट्टी मिला दिया, मिट्टी मिलाने के बाद आपने इसको चम्मच से हिला दिया। अब हिलाने के बाद आपने इसको जब रख दिया, थोड़ी समय बाद ये क्या होगा, मिट्टी नीचे बैठ जाएगी और साफ जल ऊपर आ जाएगा, ठीक है, साफ जल नीचे ऊपर आ जाएगा, मिट्टी नीचे बैठ जाएगी। इस क्रिया को ही कहा जाता है अवसादन। और यदि आप क्या करते हैं, इस बर्तन को तिरछा कर लें और इसमें से जो जल है आप दूसरे बर्तन में निकाल लें, इस क्रिया को कहा जाता है निस्तारण, ठीक है, इस क्रिया को क्या कहा जाएगा, निस्तारण। उसमें साफ जल को नीचे दूसरे बर्तन में इकट्ठा कर लिया जाएगा। अगर मान लेते हैं कि इसमें पत्तियां भी थी, ऐसे पदार्थ जो तैर रहे थे वो भी तो इसमें आ जाएंगे ना, तो उनको अलग करने के लिए आप क्या कर देंगे, आप एक बर्तन लेंगे, उसके ऊपर एक छलनी रखेंगे, ठीक है, एक छलनी रखेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, इसमें उस जल को डालेंगे। इससे क्या होगा, उसकी जो पत्तियां होंगे वो छन जाएगी। इस क्रिया को कहा जाता है निस्यंदन। तो मिट्टी जब घोली गई तो मिट्टी को नीचे बैठने की क्रिया अवसादन, मिट्टी नीचे बैठ गई, जल को आप टेढ़ा करके निकाल लिया निस्यंदन, और निस्यंदन के बाद अगर कुछ पदार्थ और उसमें तैर रहा है उसको अलग करने के लिए आप निस्तारण कहते हैं, उसके बाद आप निस्यंदन करेंगे। वाष्पन की जो क्रिया होती है ये सतत होने वाली क्रियाएं हैं। जैसे आपके फर्श पे जल गिर गया तो ये फर्श का जल का तापमान कभी भी क्या होगा, 100 डिग्री टेम्परेचर नहीं पहुंचेगा, लेकिन ये फर्श का जो जल होता है ये उड़ जाएगा, वाष्पित हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो जल होते हैं उसमें कुछ अणु जो होते हैं उनमें एनर्जी ज़्यादा होती है, जब उन्हें सूर्य का प्रकाश मिलता है वे इसको छोड़ के भाग जाते हैं। इस क्रिया इस प्रकार सारा जल धीरे धीरे वाष्पित हो जाएगा, ठीक है। वाष्पन और पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसमें अंतर होता है कि वाष्पन सतत होता रहता है, लेकिन बॉइलिंग जो होता है 100 डिग्री के नीचे नहीं होता, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि जब पानी मिलाने जब पानी मिलाने के बाद मिश्रण में भारी घट, अच्छा ये हो गया। टर्नर सिंड्रोम को से ग्रसित महिला में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं, ठीक है। टर्नर सिंड्रोम से ग्रसित अगर कोई महिला है उसमें कितने गुणसूत्र पाए जाएंगे, तो उसमें 45 गुणसूत्र पाए जाएंगे। यदि किसी के अंदर 46 गुणसूत्र, वो व्यक्ति नॉर्मल होगा, चाहे स्त्री होगा चाहे पुरुष, वो नॉर्मल होगा, ठीक है। लेकिन यदि किसी में 47 गुणसूत्र पाए जाएंगे तो इसी उसको कहा जाता है ट्रांसजेंडर, या इनको छक्का कहा जाता है, इनको क्लिनीफेल्टर सिंड्रोम हो जाता है। जिसके अंदर 45 गुणसूत्र होते हैं उसको टर्नर सिंड्रोम से ग्रसित हो जाएगा, जिसके अंदर 47 गुणसूत्र होते हैं वो क्लिनी फिल्टर सिंड्रोम से ग्रसित हो जाएगा, ठीक है, सिंड्रोम से ग्रसित हो जाएगा। इसमें क्या होगा, इसका जो टेस्टिस होगा उसका विकास नहीं होगा, इसका जो वक्ष होगा वो ज़्यादा विकसित हो जाएगा, ठीक है। इसका जो वक्ष एरिया होगा वो ज़्यादा विकसित होगा। जैसे आपने देखा होगा जितने भी ट्रांसजेंडर होते हैं उनका जो टेस्टिस होता है, ठीक है, उनका जो वृषण होता है वो ज़्यादा विकसित नहीं होता, लेकिन उनका जो वक्ष एरिया होता है वो ज़्यादा विकसित हो जाता है। तो उनमें सैंतालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। ये जो ट्रांसजेंडर होते हैं वो पुरुष होते हैं, ठीक, वो क्या होते हैं, पुरुष होते हैं, ठीक है, पुरुष होते हैं। लेकिन जो टर्नर सिंड्रोम से ग्रसित होते हैं ये महिलाएं होती हैं। इनमें क्या होता है, इसमें इनकी ओवरी अच्छे से डेवलप नहीं होती हैं, ठीक है, इसमें मादा जनन अंग अच्छे से डेवलप नहीं होता, इनका जो वक्ष होता है ये चपटा हो जाता है, ठीक है, ये पुरुषों की तरह दिखाई देते हैं और इनमें बांझपन होता है, ठीक है, ये बांझ कहलाते हैं, बच्चों को जन्म नहीं दे सकती। तो 45 गुणसूत्र मतलब टर्नर सिंड्रोम और सैंतालीस गुणसूत्र मतलब क्लिनीफेल्टर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम ये स्त्रियों में पाया जाता है, इससे वक्ष का आकार नहीं बढ़ता है, ठीक है, और मादा जनन अंग का विकास नहीं होता। और क्लिनीफेल्टर सिंड्रोम इन ये पुरुषों में पाया जाता है, ये बेसिकली ट्रांसजेंडर होते हैं, इसमें टेस्टिस का विकास नहीं होता और वक्ष का आकार बढ़ जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, कैंसर के ट्यूमर के उपचार के लिए किस रेडियो आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है? तो कैंसर यदि आपको हो गया तो कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग आप किया जाएगा, ठीक है, इसका प्रयोग किया। लेकिन यदि आपको अभी ट्यूमर हुआ है, ट्यूमर का पता लगाने के लिए आर्सेनिक 74 का प्रयोग किया जाएगा। कोबाल्ट का प्रयोग कहाँ किया जाता है? कोबाल्ट का प्रयोग किया जाता है कैंसर का उपचार करने के लिए। यदि आपकी थायराइड ग्रंथ में कोई दिक्कत आ रही है तो आयोडीन 131 का प्रयोग करेंगे। यदि आपके रक्त में कोई विषाक्तता आ रही है तो आप सोडियम 24 का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो ये चारों से प्रश्न पूछे गए हैं तो आप इनको भी याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि वह गति जो कुछ समय के बाद खुद को दोहराती है कौन सी गति कहलाती है? तो इस गति को कहा जाता है आवधिक गति या पीरियाडिक मोशन। वैसी गति जो कुछ समय बाद अपने आप को दोहराती है उसे आवधिक गति या पीरियाडिक मोशन कहा जाता है। जैसे आप किसी झूले पे झूल रहे हैं तो एक बार आप आगे आएंगे, ठीक है, फिर पीछे जाएंगे, फिर आगे आएंगे, फिर ये आवधिक गति। आप ढोल बजा रहे हैं तो या तबला बजा रहे हैं तो ढोल या तबले पीट रहे हैं, ये ऊपर जा रहा है नीचे, ये आवधिक गति हो गया, ठीक है। आपके घर में एक घड़ी लगी है, घड़ी के नीचे पेंडुलम है, पेंडुलम इधर उधर जा रहा है, क्या आवधिक गति हो गया, ठीक है। तो वो गति जो अपने आप को दोहराती रहती है आवधिक या पीरियाडिक मोशन कहलाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रकाश के पथ में किस प्रकार की वस्तु आने से छाया का निर्माण होता है? तो यदि प्रकाश के पथ में आप कोई अपारदर्शी वस्तु रख देंगे, ठीक है, यदि कोई प्रकाश मेरे पीछे से आ रहा है, मैं सामने खड़ा हूँ, मैं अपारदर्शी हूँ तो मेरी छाया सामने बनेगी। तो प्रकाश के पथ में क्या होगा, यदि आप अपारदर्शी वस्तु रखेंगे तो छाया उसका बनेगा, अगर पारदर्शी रख देंगे तो छाया नहीं बनेगा, पारदर्शी में थोड़ा बहुत बनेगा, पूरा नहीं बनेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, समुद्र जल का रंग किस कारण नीला होता है? ठीक है, समुद्र जल का रंग जो नीला होना होता है इसका कारण है प्रकीर्णन, ठीक है। समुद्र जल का जो नीला रंग होता है प्रकीर्णन, जो हमारे श्वेत प्रकाश होता है, ठीक है, जो हमारा श्वेत प्रकाश होता है इसमें कुल सात रंग होते हैं, ठीक है। इसमें कुल कितने रंग होते हैं? सात रंग। सबसे ज्यादा तरंगदैर्घ्य किसका होता है? लाल का, और सबसे कम तरंगदैर्घ्य होता है बैगनी का, ठीक है, सबसे कम होता है बैगनी का। बीच में हमारा पाया जाता है हरा रंग पाया जाता है, बीच में हमारा क्या होता है? हरा रंग पाया जाता है। जिसका तरंगदैर्घ्य ज्यादा होता है उसका प्रकीर्णन जो होता है, प्रकीर्णन कम होता है। जिसका तरंगदैर्घ्य ज्यादा उसका प्रकीर्णन कम होता है। जिसका तरंगदैर्घ्य कम होता है, तरंगदैर्घ्य लेमडा जिसका कम होता है उसका प्रकीर्णन ज्यादा होता है। प्रकीर्णन मतलब ज्यादा, प्रकीर्णन का मतलब हो जाएगा वो रंग बिखर जाएंगे। तो जब सूर्य के प्रकाश से जो सातों रंग आते हैं तो उसमें लाल रंग का जो प्रकाश होता है उसका तरंगदैर्घ्य ज्यादा, प्रकीर्णन कम होता है। तो इसलिए जब आप सुबह सूर्य को देखते हैं तो ज्यादा दूरी तय करके आना होता है सूर्य को, सूर्य के प्रकाश को, तो इसलिए बाकी सभी रंग क्या होते हैं वो बिखर जाते हैं, ठीक है, उनका प्रकीर्णन हो जाता है। केवल क्या नाम है, लाल रंग जो होता है हमारी आंखों तक आ पाता है। इसलिए सुबह और शाम जब सूर्य निकल रहा हो और सूर्य जब डूब रहा हो तो आपको सूर्य लाल दिखाई पड़ता है, क्योंकि प्रकीर्णन की घटना के कारण बाकी सभी रंग क्या होते हैं वो बिखर जाते हैं, ठीक है, केवल लाल रंग हमारी आंखों तक आता है। और ये बिखरने के बाद कहाँ जाते हैं? ये आकाश में जाते हैं। जो रंग बिखरे हो जाएंगे कहाँ? आकाश में जाएंगे। जब ये आकाश में जाएंगे तो उसमें से जो बैगनी और नीला रंग है उनका जो होगा प्रकीर्णन ज्यादा होगा, इसलिए आकाश पूरा हमें नीला दिखाई पड़ता है। उसी प्रकार जब ये समुद्र के जल में मिलते हैं तो समुद्र के जल में भी इनका प्रकीर्णन हो जाता है। प्रकीर्णन के बाद वही नीला रंग दिखाई पड़ता है, इसलिए समुद्र का रंग भी हमें नीला दिखाई पड़ता है। इन सब के पीछे कौन सा कारण जिम्मेदार है? प्रकीर्णन, ठीक है। जब समुद्री जल पानी द्वारा जब नीले रंग का प्रकीर्णन हो जाएगा तो क्या होगा? नीले रंग का प्रकीर्णन होने के बाद समुद्र का जल नीला दिखाई देगा। आकाश में नीले रंग का प्रकीर्णन हो गया तो आकाश नीला दिखाई देगा, लेकिन लाल रंग का प्रकीर्णन नहीं होता, इसलिए सूर्य का रंग लाल दिखाई पड़ता है सुबह और शाम, ठीक है। इतनी चीजें आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस एक के प्रयोग के जरिए धातु की उच्च शुद्धता प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। यदि आप किसी धातु की उच्च शुद्धता चाहते हैं, ठीक है, आप चाहते हैं कि बहुत ज्यादा शुद्ध हो, तो आपको उसके लिए क्या होगा, विद्युत अपघटनीय न्यूनीकरण का प्रयोग करना होगा। उसमें होगा क्या, एक बीकर लेंगे, ठीक है, उसमें आप पदार्थ को भर देंगे, इसमें आप दो इलेक्ट्रोड लगा देंगे, एक प्लस का होगा एक माइनस का, ठीक है, एक माइनस का होगा, ये माइनस का हो गया, ये प्लस का हो गया। इसमें जब आप विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, ठीक है, फिर विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो ये टूट जाएगा। जो माइनस वाला होगा वो प्लस से जाके चिपक जाएगा, जो प्लस वाला होगा माइनस से जाके चिपक जाएगा। आप दोनों इलेक्ट्रोड निकाल लेंगे, इलेक्ट्रोड निकाल के इसको साफ कर लेंगे, आपको साफ साफ दो धातुएं मिल जाएंगी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से कौन सा विकल्प मीथेन के उत्सर्जन का स्रोत नहीं है। और इसी प्रकार क्या होता है, किसी पे किसी चीज का लेपन किया जाता है। जैसे जो आप देखते हैं कि रिम आते हैं, ठीक है, स्टील की जो जितनी चीज़ें होती है उसमें निकल का लेपन किया जाता है, उसको विद्युत अपघटनीय विधि से किया जाता है। आप उसको कैसे पेंट करेंगे, मतलब आप कोई ऐसा पदार्थ बना रहे हैं जिसके अंदर भी पेंट करना है तो कैसे करेंगे, तो विद्युत अपघटनीय विधि का प्रयोग किया जाता है। वो आप उसको एक विलयन में डाल दिया जाता है और विद्युत उपयोग डाल मतलब विद्युत इसमें प्रभावित की जाती है और जैसे मान लो निकल की राड डाली गई, ये निकल यहाँ से छूटेगा, इसमें आके चिपक जाएगा और इसका विद्युत लेपन हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मीथेन के उत्सर्जन का स्रोत नहीं है, पूछ रहा कौन सा नहीं है, तो इसमें जो मोटर वाहन है, ठीक है, मोटर वाहन मीथेन के उत्सर्जन का स्रोत नहीं है। बाकी पशुधन हो गया, ठीक है, पशुधन हो गया, धान का खेत और गन्ने का खेत, क्योंकि यहाँ सब क्या होता है, पशुधन, पशुधन मतलब गोबर, गोबर, गोबर से मीथेन गैस निकलती है। आप देखिए गोबर गैस का प्लांट लगाया जाता है और इसमें गोबर को सड़ाया जाएगा और एक पाइप के जरिए आप खाना बनाया जाता है, वो मीथेन गैस ही होती है। तो वहाँ से होता है। धान के खेत में पत्तियाँ सड़ती हैं, पानी भरा रहता है, वहाँ से मीथेन गैस निकलती है। गन्ने के खेत में भी पत्तियाँ सड़ती हैं और वहाँ नमी बनी रहती है, वहाँ से भी आपका मीथेन गैस निकलती है। जो दीमक होते हैं, दीमक जहाँ रहते हैं वहाँ भी नमी होती है, वहाँ से भी मीथेन गैस निकलती है। इस प्रकार मीथेन गैस निकलने के कई कारण, कई जगह है, ठीक है। कोयले की खान से मीथेन गैस निकलती है, ठीक है, और मीथेन गैस निकाली जाती है प्राकृतिक गैस में सबसे ज़्यादा मीथेन पाया जाता है। तो मीथेन के निकलने के बहुत ज़्यादा विकल्प हैं, ठीक है। अगला प्रश्न लोग देखते हैं कि सार्वजनिक आपूर्ति हेतु पानी का पीएच मान किस श्रेणी में होता है। तो जो सार्वजनिक उपयोग के लिए जो पानी हमें मिलता है उसका पीएच मान सेवन सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव के बीच होता है। देखिए जो शुद्ध पानी होता है एकदम शुद्ध, उसका पीएच सेवन होता है, ठीक है, ना अम्लीय ना क्षारीय। लेकिन जो हमारे लिए पानी आता है पीने के लिए उस वो शुद्ध होता नहीं, ठीक है, वो सिक्स पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव के बीच वेरी करता रहता है। यदि किसी का पीएच सेवन है वो क्या हो जाएगा, उदासीन होता है। सेवन से पीएच कम आ रहा है तो ये चीज हो जाएगा अम्लीय। ये किसी का पीएच सेवन से ज़्यादा है, जैसे रक्त का सेवन पॉइंट फोर होता है तो ये हो गया क्षार, रक्त हमारा क्या हो गया, क्षार हो गया। अगर किसी का इससे कम है अम्ल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप याद रखिएगा, जो आप शराब पीते हैं वो अम्लीय होता है, उसका पीएच 2.2 या 2.4 के आसपास होता है, नींबू 2.4 या 2.2 के आसपास होता है। तो पीएच मान हमारे किसी भी विलयन का अम्लीय है क्षारीय है, इसके द्वारा हम लोग पता कर लेते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि पानी के घरेलू आपूर्ति हेतु आर्सेनिक तत्व की अधिकतम अनु, अनुमानित मात्रा कितनी होती है। तो जो पानी पीने के लिए हमारे घर में आता है उसमें arsenic point zero zero five P P M से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा होगा तो पानी विषाक्त हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्थिर गति से दौड़ रही एक रेलगाड़ी में बैठा यात्री लंबवत ऊपर की दिशा में गेंद फेंकता है, वह गेंद कहाँ गिरेगी। यदि कोई यात्री है रेल में बैठा और रेल एक निश्चित गति से जा रही, चाहे 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 100, 200, 500, जो भी गति है वो निश्चित है। यदि वह ट्रेन में बैठे बैठे गेंद फेंक रहा है, ठीक है, गेंद उसके हाथ में आके गिरेगी, ठीक है, वो बाहर नहीं गिरेगी, क्योंकि गेंद भी क्या है, वो गति के जड़त्व में है, ठीक है। गेंद उसके हाथ में, यात्री के हाथ में ही आके गिरेगी, ठीक है। यदि रेलगाड़ी समान गति से चल रही है, यदि ब्रेक मार दी तो हाथ में नहीं गिरेगा, ठीक है। या गेंद यदि ब्रेक मार दी या गति को अचानक बढ़ा दी तो हाथ में नहीं गिरेगा, लेकिन ये समान गति से चल रहा है तो हाथ में ही आके गिरेगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि प्रत्यावर्ती धारा को एक दिशीय धारा में किसके प्रयोग के ज़रिए परिवर्तित किया जाता है। तो अगर प्रत्यावर्ती धारा मतलब एसी करंट है उसे डीसी करंट में बदलना है तो उसके लिए क्या होता है, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। और यदि डीसी को एसी में बदलना है तो इसके लिए आप इन्वर्टर का प्रयोग का प्रयोग करते हैं, ठीक है। डीसी को एसी के लिए इन्वर्टर और एसी को डीसी के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग करते हैं। स्टेबलाइजर का प्रयोग वोल्टता को घटाने और बढ़ाने के लिए किया जाता है। आपके घर में पहले वोल्ट स्टेबलाइजर लगे होते, टीवी के बगल में रखा रहता था। यदि बिजली कम हो जाती तो आप स्टेबलाइजर से वोल्ट उसका वोल्टेज घटा देते थे, और यदि कम हो रहती थी तो आप उसी का प्रयोग करके वोल्टेज बढ़ा लेते थे, ठीक है। वही काम ट्रांसफार्मर की होता है, ये भी वोल्टता घटाता है या बढ़ाता है, ठीक है। आपके गांव तक आ रहा है ग्यारह हज़ार वोल्टेज, ठीक है, उसके बाद आपको चाहिए चार सौ चालीस वोल्ट, तो आप एक ट्रांसफार्मर लगा देते हैं और वोल्टेज को आप घटा देते हैं। एम्पलीफायर का होता है, ये एम्पलीफायर का प्रयोग किया जाता है ध्वनि यंत्रों में, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित पशुओं में से कौन सा पशु स्तनपायी प्राणी का समूह नहीं है? मतलब इसमें से कौन स्तनपायी नहीं है? कंगारू हमारा स्तनपायी है क्योंकि इसमें चुचुक पाए जाते हैं। अगला ऑप्शन है स्कोलियोडॉन, ठीक है। स्कोलियोडॉन एक मछली है, ठीक है, इसे कुत्ता मछली कहा जाता है। ये क्या स्तनपायी नहीं है। बाकी हिप्पोपोटामस क्या है, ये स्तनपायी है। व्हेल क्या है, स्तनपायी है। अगर सूस जिसे डॉल्फिन कहा जाता है, ये भी क्या स्तनपायी है। तो केवल स्कोलियोडॉन क्या है यहाँ पे स्तनपायी नहीं है, क्या एक मछली है। संतुलित आहार में किस भोजन से अधिकतम ऊर्जा प्राप्त होती है? अगर आप संतुलित आहार ले रहे हैं तो आपको अधिकतम ऊर्जा मिलेगी कार्बोहाइड्रेट से। क्यों? क्योंकि आप कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मात्रा में अपने भोजन में शामिल करते हैं, इसलिए, ठीक है। जितना आप चावल खाते हैं या रोटी खाते हैं उसके अपेक्षा आप प्रोटीन उतना नहीं लेते हैं, ठीक है। आप प्रोटीन उतना नहीं लेते हैं ना, तो आप उतना लिपिड मतलब आप वसा भी उतना नहीं लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा आप कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो कार्बोहाइड्रेट ही वो आपके जो आप संतुलित भोजन लेंगे तो उसमें कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का मुख्य स्रोत होगा। अच्छा, कुछ चीज़ें पूछी जाती है, जैसे जल, जल पूछा गया, Vitamin पूछा गया और खनिज लवण ठीक है, इनसे हमें कितनी ऊर्जा मिलती है? तो शून्य कैलोरी ऊर्जा। इनसे हमें कोई ऊर्जा नहीं मिलती, इनसे हमें कोई ऊर्जा नहीं मिलती। यदि इनसे हमें कोई ऊर्जा नहीं मिलती है तो इनकी जरूरत हमारे भोजन में क्यों है? ये हमारे भोजन को पचाने, मतलब मेटाबॉलिज्म को सही करने में मदद करते हैं। दूसरी बात, रोगों से लड़ने में हमारी मदद करते हैं और शरीर को सुचारू रूप से चलाने में मदद करते हैं। रोगों से लड़ने में कैसे? जैसे आपको कोई बीमारी होती है तो डॉक्टर आपको एक टेबलेट देता है छोटी सी, पाँच ग्राम, दस ग्राम, बीस ग्राम, दो सौ ग्राम, ठीक है, और आप आ, मिलीग्राम में, ठीक है, मिलीग्राम में देता है, आप उस टेबलेट को खा के ठीक हो जाते हैं। उसमें होता क्या है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा तो नहीं हो सकता ना। तो जब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा उसमें नहीं होता है तो उसमें होता क्या है? उसमें होता है क्या, हमारा Vitamin होगा या खनिज लवण, इनके थोड़ी सी मात्रा हमारे शरीर के अंदर जाती है और हम ठीक हो जाते हैं। तो ये जो Vitamin और खनिज लवण है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, लेकिन इनसे हमारे शरीर को कोई ऊर्जा नहीं मिलती है। एक और है जिसे कहा जाता है फाइबर, फाइबर या रुक्षांश। डॉक्टर बोलते हैं आप अपने भोजन में फाइबर लीजिए, आप साबुत अनाज खाइए, ठीक है, या आप सलाद खाइए, फाइबर आपको लेना चाहिए, लेकिन फाइबर से हमारे शरीर को कोई ऊर्जा नहीं मिलती, ठीक है। अगर बात करें हम अपने शरीर की, हमारे शरीर को फाइबर से कोई ऊर्जा नहीं मिलती, लेकिन यदि यही फाइबर गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा, ठीक है, ये सब खाते हैं तो इनको उतनी ही ऊर्जा मिलती है जितनी हमें कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा मिलती है। कारण क्या है? कारण क्या है कि फाइबर से हमें ऊर्जा नहीं मिलती लेकिन गाय, भैंस, बकरी को मिलती है। कारण यह है कि गाय, भैंस, बकरी में क्या होता है, र्यूमेन पाया जाता है, उनका स्टमक चार भागों में बटा है, र्यूमेन पाया जाता है। और यहाँ पे Bacteria होती हैं, Bacteria होती हैं जो फाइबर को पचा के, फाइबर को पचाने में मदद करती हैं, ठीक है, जो फाइबर को पचाने में मदद करती हैं, और इससे जब फाइबर पच जाता है तो उनको कार्बोहाइड्रेट के बराबर ऊर्जा मिलती है। आप कहेंगे तो घोड़े में और खरगोश में तो नहीं पाया जाता है, तो घोड़े और खरगोश में र्यूमन नहीं पाया जाता, लेकिन वहाँ पाया जाता क्या, अंधनाल। अंधनाल में Bacteria पाए जाते हैं जो इस फाइबर को पचाने में मदद करते हैं और इससे इनको ऊर्जा मिल जाती है। इसलिए हम गेहूं खाते हैं और उससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं, और जानवर भूसा खा के उससे ऊर्जा प्राप्त कर लेते हैं। कारण क्या है कि उसको पचा सकते हैं और हम उस भूसे को पचा नहीं सकते। लेकिन फिर भी क्यों फाइबर चाहिए? फाइबर क्या करता है, हमारे भोजन के आयतन को बढ़ा देता है, इसमें पाचक रस अच्छे से मिल जाते हैं, ठीक है, और पाचक रस अच्छे से मिलने से पाचन तंत्र हमारा सही से काम करता है, इसलिए हमें फाइबर की जरूरत पड़ती है।
ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि रक्त स्कंदन विकार किसकी कमी के कारण होता है। रक्त स्कंदन विकार, आपका रक्त क्यों नहीं जमे, इसका कारण क्या है? फिलोक्विनोन, ठीक है, Vitamin के, इसकी कमी से आप क्या होगा, रक्त का स्कंदन नहीं होगा। रेटिनॉल, Vitamin ए, ठीक है, रेटिना आपकी खराब हो जाएगी, आपको रात में दिखाई नहीं पड़ेगा, ठीक है, रतौंधी रोग हो जाएगी, ठीक है। और Vitamin ई के स्रोत अगर पूछा जाए तो क्या आप क्या बताएंगे, ठीक है, Vitamin ई के मुख्य स्रोत क्या है? गाजर, ठीक है, पूछा जाता है, गाजर हो गया, पपीता हो गया, पका आम हो गया, ठीक है, ठीक है, मछली का तेल हो गया, ये सब आपके Vitamin ई के स्रोत ये पूछे गए हैं, इसलिए आप बता देता हूँ, ठीक है। टोकोफेरॉल क्या हो गया, Vitamin ई, बांझपन हो गया, टोका टाकी ज्यादा हो जाएगी। कैल्सीफेरॉल Vitamin डी, इसे हार्मोन की संज्ञा दी जाती है, ये हमारी स्किन जो होती है अल्ट्रावायलेट रे की उपस्थिति में खुद बना लेती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि क्षय रोग से बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है। क्षय रोग क्या होता है? क्षय रोग होता है हमारा टीबी, टीबी जो होता है वो होता है क्षय रोग। इससे बचने के लिए बीसीजी का टीका दिया जाता है, ठीक है। बीसीजी का टीका क्षय रोग टीबी से बचने के लिए, या क्षय रोग का या तपेदिक कह दें, ठीक है, तपेदिक, तो इसके लिए क्या लगाया जाता है, बीसीजी का। लेकिन अगर आपको डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और, और टिटनेस से बचना है तो डीपीटी का टीका लगाएंगे। डिप्थीरिया और टिटनेस से बचना है, ठीक है, तो डीटी का टीका आप लगवाएंगे। और केवल टिटनेस से बचना है तो आपको टिटनेस का टीका लगाया जाता है। टिटनेस का टीका जैसे आपको कट पिट जाता है, ठीक है, आपको चोट लग गई कहीं, डॉक्टर आपको सबसे पहले टिटनेस का टीका लगा देता है, ठीक है। तो बीसीजी का टीका लगाया जाता है क्षय रोग तपेदिक के लिए, <clears throat> डीपीटी, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनेस, ठीक है, ये तीन टीके एक साथ लगाए जाते हैं, ये तीनों के मिक्सचर होते हैं। और ये लगाया जाता है आपके डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और पर्ट्यूसिस मतलब काली खांसी, ठीक है, और टिटनेस से बचने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला कोई प्रश्न नहीं है दोस्तों। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज आपसे निवेदन है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ये वीडियो मैंने टोटली pet exam के लिए बनाया था, आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि डेढ़ घंटे का वीडियो बन चुका है, ठीक है। अगला डेढ़ घंटे का एक और वीडियो मैं बना दूंगा जिसमें लगभग सत्तर पचहत्तर क्वेश्चन और कवर हो जाएंगे। तो इस प्रकार आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाएंगे और एक वीडियो और बनाऊंगा जिससे आपके लगभग ढाई सौ क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो आपसे निवेदन है कि यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइएगा कि अच्छा ये जो मेरा प्रयास है, ठीक है, ये आपको कैसा लगा, ठीक है।
आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं कमेंट का, आपके कमेंट का वेट करूँगा और आपका कमेंट जैसे आएगा वैसे मैं अगला वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। तो चलते हैं, आज आपसे विदा लेते हैं। आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए। अब आपके पास बुक पढ़ने का समय नहीं रह गया है, अब आपके पास जो भी नोट्स है, ठीक है, आप उसको रिवाइज कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिए और उसको हल करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यदि पेपर में प्रश्न रिपीट होता है तो वो प्रश्न आपसे हल हो, क्योंकि 25 क्वेश्चन मैथ के आने हैं और 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के, ये दोनों सेक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा समय लेंगे, तो इसलिए आपको कम समय में आपको इस सेक्शन को कवर करना है। जितना जीएस वाले या जीके वाले सेक्शन है, हिंदी वाला जो सेक्शन है उसको कम समय में आपको कवर करना पड़ेगा। तो चलिए आज आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।